ओ सदगुरु तुम्हारे ज्ञान ने जीना सिखा दिया।
सतगुरु तुम्हारे ज्ञान ने जीना सिखा दिया।
ओ जिस दिन से हमको आपने अपना बना लिया,
जिस दिन से हमको आपने अपना बना लिया,
दोनों जहां को दास ने, दोनों जहां को दास ने तब से भुला दिया।
दोनों जहां को दास ने तब से भुला दिया।
और सदगुरु तुम्हारे ज्ञान ने जीना सिखा दिया।
सतगुरु तुम्हारे ज्ञान ने जीना सिखा दिया।
ओ सदगुरु तुम्हारे ज्ञान ने
जीना सिखा दिया।
सतगुरु तुम्हारे ज्ञान ने जीना सिखा दिया।
बोलिए सदगुरुदेव भगवान की श्री श्री भाष्यकार रामानुज स्वामी जी महाराज की
जय। जय।
प्रथमो अनंत रूपश्च द्वितीयो लक्ष्मणस्तथा तृतीयो बलरामश्च कलौ रामानुजो मुनि। भगवान भाष्यकार Ramanujacharya जी के एक हजार वर्ष पूर्ण हो रहे हैं। उन भगवान भाष्यकार Ramanujacharya जी सतयुग में शेष के रूप में विराजते हैं। भगवान जब श्रीमन नारायण प्रभु श्री राम के रूप में इस धरती पर इसी Ayodhya में अवतार लेते हैं तो श्री रामावतार में सेवा करने के लिए वही शेष जी श्री लखनलाल के रूप में अवतरित होते हैं। और द्वापर युग में जब साक्षात भगवान नारायण श्री कृष्ण के रूप में अवतार लेते हैं तो शेष जी भगवान की सेवा करने के लिए बड़े भाई के रूप में पधारते हैं, श्री बलराम जी के रूप में पधारते हैं। और कलयुग में भगवान जब अर्चा के रूप में विराजते हैं, श्री राम, श्री कृष्ण, श्री रंगनाथ, श्री वेंकटेश प्रभु की मूर्ति रूप में, अर्चावतार के रूप में। देखिए अर्चावतार की और इस युग की कितनी विशेषता है।
त्रेता युग में रहने वाले भक्तजन केवल राम जी का ही दर्शन कर पाते हैं, कृष्ण जी का दर्शन उनको सुलभ नहीं है। और द्वापर युग के भक्त भगवान कृष्ण का अनुभव करते हैं, राम जी का भी अनुभव कर लेते हैं। लेकिन इस कलयुग में जन्म लिए हुए हम सब भगवान श्री राम की कथा भी सुनते हैं, राम जी का भी दर्शन करते हैं, श्री कृष्ण प्रभु का भी दर्शन करते हैं, श्री कृष्ण कथा भी सुनते हैं। हर युगों के भगवान के स्वरूप का लाभ हमें इस कलयुग में मिलता है। इसलिए श्रीमद् भागवत में कहा गया कि कलौ खलु भविष्यन्ति नारायण परायणाः। सतयुग त्रेता द्वापर के भक्त कलयुग में जन्म लेंगे इन सभी भगवान के स्वरूपों का अनुभव करने के लिए। तो कलयुग में भगवान अर्चा विग्रह मूर्ति की पूजा पद्धति व्यवस्था बताने के लिए, करने के लिए भगवान भाष्यकार Ramanujacharya जी के रूप में शेष जी अवतार लेते हैं, जिनका नौ सौ निन्यानवेवां वर्ष चल रहा है और दो हज़ार सत्रह में एक हज़ार वर्ष पूर्ण होंगे। भगवान भाष्यकार Ramanujacharya जी ने भक्ति और भक्ति से भी ऊपर प्रपत्ति का उपदेश दिया है। शास्त्रों में और भगवान के अवतारों में जो प्रपत्ति मार्ग छिपा हुआ था, आच्छादित था, उसको Ramanujacharya जी ने प्रकट किया है। भगवत गीता में आप देखिए कितना उपदेश दिया श्री कृष्ण प्रभु ने अर्जुन को। अर्जुन को समाधान नहीं मिला। क्या कर्म योग, क्या ज्ञान योग, क्या वैराग्य योग, क्या भक्ति योग। अठारह अध्याय के अंत में भगवान श्री कृष्ण ने शरणागति की बात थोड़ी सी बताई। तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत। अंतर्यामी की शरण में जा, तेरा कल्याण होगा। अर्जुन घबरा गए कि मेरे अंदर वाले प्रभु को तो मैंने देखा नहीं और ये शरणागति मुझे पता नहीं, शरणागति पता ही नहीं तो मैं कैसे शरण में जाऊं।
तब प्रभु कृष्ण ने अर्जुन को उद्विग्न देखकर, परेशान देखकर, दिग्भ्रांत देखकर शरणागति के स्वरूप को बताया। सर्वधर्मान् परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज, अहं त्वा सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। सभी धर्मों के आश्रय का त्याग कर। कई बार लोग सोचते हैं सभी धर्मों का त्याग कर देंगे तो फिर हम अधार्मिक नास्तिक बन जाएंगे। भगवान कृष्ण का तात्पर्य ये नहीं है धर्म का त्याग। जो भी हम धर्म सत्कर्म पुण्य करें, उन सभी सत्कर्मों से हमारे प्रभु प्रसन्न होंगे और प्रसन्न होकर के हम पर कृपा करेंगे। ये भावना रखना ही सर्वधर्म का परित्याग है। मामेकं शरणं व्रज, मेरी एकमात्र शरण में रहो अर्जुन। ऐसा समस्त जीवों को करना है। माम में एक वचन है, फिर भी भगवान ने एकम शब्द का प्रयोग इसलिए किया कि जीव बहुत भटक जाता है ना, इसलिए मेरी एकमात्र शरण में एवकार अन्य की व्यावृत्ति करता है। मेरे चरण शरण में शरणागत हो, फिर मैं क्या करूंगा? अहं त्वा सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। फिर मैं तुझे समस्त पापों से मुक्त कर दूंगा, तुझे किसी प्रकार का भय नहीं रहेगा। ये निश्चित अटल सत्य है और यही मेरी प्रतिज्ञा है। ऐसे भगवान श्री कृष्णावतार में जो शरणागति तत्व का उपदेश करते हैं, श्री रामावतार में, श्री वाराह अवतार में, श्री नृसिंह अवतार में, इन समस्त भगवान के अवतारों के रहस्य को भगवत पाद Ramanujacharya जी ने गद्यत्रय नाम के ग्रंथ में शरणागति गद्य में बहुत विस्तार से बताया है। और ये बताया है कि वही सेवक Swami के लिए श्रेष्ठ होता है जो पूर्ण समर्पण हो। उसी प्रकार से मन वाणी चित्त से हम भी भगवान के प्रति समर्पित रहें तो भगवान पुत्रवत रक्षण करते हैं और अनुग्रह करते हैं। और इस रहस्य को बड़े बड़े ज्ञानी जन भी जानते हैं और करते भी हैं।
जब प्रभु राम वन में गए दंडकारण्य में, तो बड़े बड़े तपस्वी ऋषि सब भगवान श्री राघवेंद्र सरकार के पारम्य को देखकर, वैभव को देखकर, शक्ति सामर्थ्य बल पराक्रम को देखकर, वैशिष्ट्य को देखकर सभी भगवान के चरण शरण में जाते हैं। ते वयम भवता रक्षा गर्भभूतास्तपोधनाः। हम रक्ष हैं, आप रक्षक हैं प्रभु। जैसे गर्भस्थ बालक की देखरेख एक मां करती है, मां सोचती है कि अगर कटु भोजन करूंगा, कड़वा भोजन करूंगी तो मेरे बच्चे को कष्ट होगा, गर्म भोजन करूंगी तो कष्ट होगा। तो बहुत संभाल करके अपने को रखती है, खान पान में भी, दिनचर्या में भी, कि मेरे गर्भस्थ शिशु को कोई कष्ट ना हो। उसी प्रकार से आप हमारे रक्षक हैं, हम उसी प्रकार रक्ष हैं जैसे गर्भस्थ शिशु रक्ष होता है और मां रक्षक होती है। ऐसा ऋषियों ने, ज्ञानियों ने भी भगवान की शरणागति की है। श्री Ram katha, श्री कृष्ण कथा दोनों जीवन के लिए सुंदर मार्गदर्शक हैं। वो रामायण में मर्यादा पुरुषोत्तम राम जी की कथा है, तो श्रीमद् भागवत में लीला पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण की कथा है। राम जी सूर्यवंश में अवतार लेते हैं और सूर्य बुद्धि के देवता हैं, तो बुद्धि को ठीक रखना है, सद्बुद्धि रूप में रखना है, सन्मार्ग में रखना है, सतचिंतन में रखना है, बुद्धि को प्रभु की ओर अग्रसरित करना है, तो हमें राम जी की कथा सुननी चाहिए। और चंद्रवंशावतंस भगवान श्री कृष्ण हैं और चंद्रमा मन के देवता हैं। मन को अगर ठीक ठाक रखना है, मन को एकाग्र सात्विक बनाना है, मन को निर्मल पवित्र पावन बनाना है, प्रभु चरणों में स्थिर करना है, तो चंद्रवंशावतंस भगवान कृष्ण की कथा को श्रवण करना चाहिए। दोनों स्वरूप को हमारे यहाँ आचार्यों ने वैभवावतार कहा है। श्री राम जी और कृष्ण जी दोनों का बहुत वैभव प्रकट होता है। वैभव माने धन धान्य नहीं, बल्कि भक्तों को किस प्रकार प्रभु अपनाते हैं, किस प्रकार अनुग्रह करते हैं, भगवान के सौशील्य सौलभ्य गुण का कैसे भक्त अनुभव करते हैं, ऐसे गुण को जगत में प्रकट करने का अधिक समय भगवान को मिलता है।
श्री रामावतार में इसी Ayodhya धाम में राम जी कितने वर्ष तक रहे विराजे राजा के रूप में? दस वर्ष सहस्राणि दस वर्ष शतानि चा रामो राज्यमुपासित्वा ब्रह्मलोकम जगामह। ग्यारह हजार वर्ष तक राम जी ने इस Ayodhya में बैठकर संपूर्ण धरती के मनुष्यों का पुत्रवत पालन किया है। और भगवान श्री कृष्ण एक सौ पच्चीस वर्ष तक इस धरती पर रहकर मानवता की शिक्षा दी है। तो भगवान श्री कृष्ण और राम अधिक वर्ष तक इस धरती पर विराजते हैं, इसलिए भगवान के सद्गुण, दिव्य गुण, भगवान की करुणा, दया, कृपा, अनुग्रह, वात्सल्य, सौशील्य, ये जो दिव्य गुण हैं, इनका ज्यादा भक्त जन अनुभव करते हैं तो भगवान का वैभव बढ़ता है। इसलिए दोनों अवतार को वैभवावतार कहा जाता है। सुखदेव जी महाराज के चरणों में परीक्षित ने भी प्रार्थना की, भगवान मानव जीवन का उद्देश्य है भगवान का दर्शन प्राप्त करना, कि अयम तु परमो लाभो यदुत्तम श्लोक दर्शनम। सर्वगुण संपन्न सर्व समर्थ प्रभु का दर्शन हो, यही मानव जीवन का सबसे बड़ा लक्ष्य है। तो हमें भगवान का दर्शन कैसे होगा, कृपा करके बताइए। आप लोग भी भगवान का दर्शन करना चाहते हैं? कौन कौन लोग दर्शन करना चाहते हैं, जरा हाथ उठाएं। अच्छा, किन किन लोगों ने दर्शन प्राप्त कर लिया है भगवान का, जरा वो लोग हाथ उठाएं। बस, और लोग नहीं किए? अरे आश्चर्य है। अच्छा ये बताइए, अभी भोजन प्रसाद के पहले आरती हो रही थी अपने अशर्फी भवन में भगवान लक्ष्मी नारायण की। कई लोगों के मन में बड़ा कुतूहल रहता है कि इसका नाम अशर्फी भवन क्यों, क्योंकि यहां तो भगवान लक्ष्मी नारायण जी विराजमान हैं और दाहिने तरफ लक्ष्मी जी विराजमान हैं, तो और मन में लोगों के कुतूहल होता है कि लक्ष्मी जी तो बाएं तरफ रहती हैं। तो देखिए बंधुओं, नाम तो मधुसूदन धर्म सेतु ट्रस्ट है अपने ट्रस्ट का, और लक्ष्मी नारायण भगवान विराजमान हैं, और सामने नाम सीताराम विलास भवन भी है, फिर अशर्फी भवन क्यों? बोले देखो, बहुत पहले, पचासों वर्ष पहले और ज्यादा, जब बड़े महाराज श्री निर्माण करा रहे थे इस पीठ का, इसके पूर्व भी शांति भवन में संस्था चलती थी। आज भी रेलवे स्टेशन Ayodhya के पास में शांति भवन है। बहुत छोटा सा स्थान था, लेकिन मन बहुत बड़ा था हमारे पूज्य अनंत श्री भूषित परमार्थ रत्न जगदाचार्य पूज्य स्वामी जी श्री मधुसूदनाचार्य स्वामी जी महाराज का। स्थान बहुत संकीर्ण, छोटा, लेकिन उसमें शताधिक बच्चे पढ़ते थे, महात्मा लोग रहते थे। स्वामी जी ने देखा कि जगह बहुत कम है, परेशानियां होती हैं, तो एक नूतन जमीन ली गई इस भूमि को। उस समय यहां कुछ नहीं था, जंगल ही जंगल था चारों तरफ। स्वामी जी महाराज ने जमीन तो ले ली, लेकिन कोई एक वास्तुविद या ज्योतिषी थे, उनको दिखाया तो उन्होंने कहा, स्वामी जी आप कहां फंस गए, इस जमीन में तो केवल हड्डियां ही हड्डियां हैं, आप इसका निर्माण करेंगे परेशान हो जाएंगे। तो स्वामी जी महाराज अपने गुरुदेव से पूछे, पूज्य श्री गोपालाचार्य स्वामी जी महाराज से, गुरुदेव जमीन तो बड़े मुश्किल से हमने ले लिया, लेकिन कोई वास्तुविद बता रहे हैं कि यहां हड्डियां निकलेंगी और आपको यहां शांति नहीं मिलेगी। तो पूज्य श्री गोपालाचार्य स्वामी जी महाराज ने, हाँ महाराज जी के गुरु जी ने कहा, अरे मधुसूदन, तुम्हारे चरण में ऐसी दिव्यता है, तुम इतने दिव्य महापुरुष हो कि जहां अपने चरण रख दोगे वो हड्डियां भी सोना बन जाएंगी। ऐसा गुरुदेव ने कहा। ऐसा गुरुदेव का आशीष मिला, निर्माण करो मंदिर का। फिर गुरुदेव निर्माण करने लगे, स्वयं श्री रंगम चले गए दर्शन करने के लिए तमिलनाडु में। वहां भी एक बड़ा विलक्षण अद्भुत प्रसंग हुआ। श्रीरंगम में स्वामी जी महाराज पधारे और वहां बहुत विशाल मंदिर है, बहुत सेवा पूजा होती है। स्वामी जी महाराज गए और अर्चकों से बोले, कल प्रातः काल से लेकर सायंकाल तक की संपूर्ण सेवा, भगवान की अर्चना क्या, अभिषेक क्या, गोष्ठी क्या, महाभोग क्या, सायं का भोग क्या, दक्षिणा भेंट सभी महापुरुषों का क्या, हमारी ओर से आप करवा दीजिए। स्वामी जी कहे तो दिए, लेकिन आकर के जब अपने झोली में देखा, पहले सूटकेस नहीं चलती थी, झोली चलती थी, झोली में देखा तो झोली में मुश्किल से आधा पैसा भी नहीं था। अब वहां कोई परिचय भी नहीं, पहले मोबाइल भी नहीं, पहले ऐसे बैंकिंग सुविधा नहीं कि यहां डालो वहां मिल जाए।
Swami जी ने कहा भगवान अब आप ही लाज बचाइएगा, आपकी शरण में है, कह तो दिया पूरा द्रव्य है नहीं, लोग क्या सोचेंगे। चमत्कार देखिए, भगवत कृपा देखिए। दूसरे दिन भोग शुरू हो गया, अभिषेक वगैरह प्रारंभ हो गया। वो कलकत्ता की एक रुक्मणी बाई जी थी, श्री रंग मंदिर में भी बहुत दिन तक वृंदावन में विराजती थी, बहुत भगवत भक्ता थी। Swami जी महाराज जब कालक्षेप करते थे श्री वचन भूषण का, तो उसका भी उन्होंने श्रवण किया था। रुक्मणी बाई जी संयोग से दर्शन करने के लिए वहां पहुंची। अच्छे संपन्न समर्थ घर की थी रुक्मणी बाई जी। तो उन्होंने पता किया और कहा आज हमारी ओर से भी भोग आप लगा दीजिए। वहां के व्यवस्थापकों ने कहा आज तो भोग आपकी ओर से नहीं हो सकता, किसी और का है। तो उन्होंने पूछा किसका है, तो बताया, नाम बताया। तो रुक्मणी बाई जी ने कहा तो हमारे गुरुदेव का नाम है, कहाँ रुके हैं। जब वहां पहुंची और चरणों में वंदन की और जितनी सेवा भगवान के भोग राग की थी सब Swami जी के चरणों में अर्पण कर दी। प्रत्यक्ष भगवान श्री रंगनाथ ने ऐसा अनुग्रह Swami जी पर किए। लेकिन एक चमत्कार यहां दूसरा ही हो रहा था। Swami जी तो वहां भगवान की सेवा पूजा में लगे हुए थे और यहां मजदूर लोग काम कर रहे थे, नींव खन रहे थे। उसी समय सोने की असरफियां एक मिट्टी के घड़े में निकली। मजदूर लोग अपना बांट बांट करके सब चले गए। Swami जी को तार किया गया। जो तार आजकल बंद हो गई ना, कुछ दिनों के बाद में नई पीढ़ी को तार नहीं मालूम पड़ेगा कि तार किसे कहते हैं। तार किया गया। सबसे जल्दी सूचना करने का मार्ग तार था पहले। यहां पर ऐसी ऐसी घटना हुई, Swami जी किसी प्रकार से आए, जब तक आए तब तक और भी देखिए विलक्षणता, कई मजदूर बीमार पड़ गए, बहुत बीमार पड़ गए, सब डर गए और लाकर सारी स्वर्ण मुद्राएं Swami जी को अर्पण कर दी। उनको असरफी कहते हैं। Swami जी ने सोचा कि इसमें या तो कोई गलत धन है, गलत व्यक्ति का अन्याय पाप से अर्जित धन है, अगर हम इसका उपयोग उपभोग करेंगे तो मन बुद्धि दूषित होगी, और या तो कोई आत्मा इसमें निवास कर रही होगी, इसको उपयोग करना ठीक नहीं। Swami जी महाराज ने उन सारी असरफियों को, सोने की मुद्राओं को बेच करके और पूरे Ayodhya में संत महात्माओं का कई दिन तक भंडारा किया। और इसीलिए सभी लोग कहने लगे अशर्फी भवन, अशर्फी भवन, अशर्फी भवन।
कई लोग तो कहते हैं महाराजा थे को प्रतिदिन महाराज जी को एक असरफी भेंट में देते थे, इसलिए अशर्फी भवन नाम है। अनेक अनेक प्रकार की किंवदंतियां हैं, लेकिन सत्य यथार्थ घटना ये है। भगवान के चरण शरण में रहने से हर पल हर क्षण प्रभु अनुग्रह करते हैं। अभी देखिए ना, हम भी संतों की ही कथा कर रहे हैं दो महीना से। यहां से गए तो चित्रकूट में पंजाबी भगवान एक बड़े अच्छे संत थे, उनके आश्रम में महाराज जी ने कहा, महाराज जी के हमारे गुरुदेव जी के स्मृति में महाराज जी आपसे कथा सुनना चाहते हैं। हमने कहा अच्छी बात है, चित्रकूट हमें भी बहुत रमणीय लगता है, अनेक संत महापुरुषों के दर्शन होते हैं। तो वहां मंदाकिनी के किनारे सात दिन तक Bhagwat Katha का श्रवण कराए। फिर वहां से राजस्थान में गए, फतेहपुर सीकर है ना, हाँ, फतेहपुर के आगे एक पापू धाम था, वहां भी बड़े सिद्ध व्यक्ति विराजमान हैं, उनके सानिध्य में कथा। उसके पहले अलवर राजस्थान में jagadguru Ramanujacharya Swami कौशलेंद्र प्रपन्नाचार्य फलारी Swami जी ने, जो हमारे बड़े महाराज जी के शिष्य साक्षात हैं और आज भी इस पीठ के प्रति कृतज्ञता रखते हैं, इस पीठ के प्रति सेवा समर्पण का भाव रखते हैं, उन्होंने निवेदन किया था तो उनके वेंकटेश भगवान के प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव में Bhagwat Katha का आयोजन किए। उसके बाद में फिर वृंदावन में श्री रंग जी के मंदिर में भगवान रंगनाथ का बड़ा दिव्य ब्रह्मोत्सव होता है, वहां पर रहे और उसके बाद में यहाँ आ गए। हमारे पारिक जी और और उज्जैन कुंभ में सेवा में लगे हैं दिनेश जी, और भी कई सेवक जन कहते हैं महाराज जी आप साधुओं की कथा करते रहेंगे और इस सामने महाकुंभ आ रहा है, इतना खर्चा है, कैसे निपटेगा? हमने कहा जो भगवान ने संकल्प दिया है वही पूरा भी करेंगे। अपने कौन होते हैं? क्योंकि यहां पर यहां पर पंद्रह तारीख को श्री रामनवमी महोत्सव है और उसके बाद यहां से जाएंगे। फिर देखो आश्चर्य की बात, उज्जैन में भी सोचे कि पहले कोई ऐसा आयोजन होगा कि भक्त यजमान बन जाएंगे तो कथा में कुछ द्रव्य आ जाएगा तो यज्ञ भंडारा चल जाएगा। लेकिन वहां bhajan गाते हैं ना खाटू श्याम जी के नंदू जी, वो बोले महाराज जी बहुत दिन से इच्छा है आपके मुखारविंद से Ram Katha सुनने की, तो उनके यहाँ नौ दिन का समय और दे दिए। तो इस प्रकार से आनंद तो आता है और फिर ये परमार्थ का कार्य सब भगवान के हवाले कर देते हैं।
बात आपको बता रहे थे, भगवान का दर्शन अनुग्रह कैसे प्राप्त हो। कल बड़ी सुंदर आप चर्चा श्रवण कर रहे थे। तीन दिन की ये katha जो है ना, इसमें श्री राम कृष्ण दोनों के सुंदर चरित्रों का हम अवगाहन करेंगे। और वैसे तो सात दिन की पूरी Bhagwat Katha ये चल रही है। कल प्रथम दिवस था, आज दूसरा दिवस है। तो दूसरे दिवस में सुखदेव जी महाराज के चरणों में परीक्षित ने प्रार्थना किया कि मुझे भगवान का दर्शन कैसे प्राप्त होगा। सुखदेव जी महाराज ने कहा, चार बातों को अपना लो, भगवान का दर्शन तुम्हें अभी हो जाएगा। जितासनः जितश्वासः जितसंगः जितेन्द्रियः स्थूले भगवतो रूपे मनः संधारयेद्धिया। पहले आसन पर दो चार घंटे बैठने का अभ्यास करो, फिर श्वासों पर विजय प्राप्त करो, फिर संग पर यानी सात्विक लोगों का संग प्राप्त करो, फिर जितेंद्रिय बुद्धि से मन से सोच करके कार्यों में प्रवृत्त हो। आसन पर विजय, श्वास पर विजय, संग पर विजय और इंद्रियों पर विजय जो व्यक्ति प्राप्त कर लेता है वो भगवान के दर्शन का अधिकारी हो जाता है। सारा जगत भगवान का स्वरूप है परीक्षित, सारा जगत। सामान्य व्यक्ति को समझना बड़ा असंभव है, लेकिन ये सच है। आप कहोगे ईंट पत्थर ये वृक्ष मिट्टी ये सब भगवान कैसे हो सकते हैं? लेकिन हमारे आचार्यों ने, वेदों ने, उपनिषदों ने बड़ा सुंदर भाव बताया है, प्रसंग बताया है, रहस्य बताया है कि हर एक परमाणु में तीन तत्व होते हैं। एक तो परमात्मा का तत्व, दूसरा जीव का तत्व और तीसरा प्रकृति का तत्व। प्रकृति के तत्व में इस प्रकार विकार होता है। जीव के धर्मभूत ज्ञान में संकोच विकास होता है और जीवात्मा के आत्मस्वरूप में कोई विकार नहीं होता, और परमात्मा जो अंदर विराजमान है उनके अंदर भी कोई विकार कभी होता ही नहीं। तो सूक्ष्म चिदचित विशिष्ट जो ब्रह्म है, परमात्मा है, वही स्थूल चिदचित विशिष्ट जगत के रूप में परिणत हो जाता है। दृश्यते त्वग्रया बुद्ध्या सूक्ष्मया सूक्ष्मदर्शिभिः।
जैसे दूध कैसे बनता है, गैया के थन में अगर चीरा लगाओ तो दूध नहीं निकलेगा, खून निकलेगा। लेकिन जब वत्स आता है, बछड़ा आता है, तो उसके वात्सल्य में भर करके गैया मैया का खून ही रक्त रक्त ही दूध के रूप में परिणत हो जाता है। उसी प्रकार से सूक्ष्म चिदचित विशिष्ट ब्रह्म स्थूल चिदचित जगत के रूप में परिणत होकर के परमात्मा विराजमान हैं। इसलिए महापुरुष हर वस्तु में परमात्मा का दर्शन करते हैं। इसलिए वेदांत कहते हैं एक विज्ञानेन सब सर्व विज्ञानम भवति। एक को जान लो सबको जान समझ लोगे। तुलसीदास जी महाराज ने तो इस बात को बड़े सरल ढंग से बता दिया। सिय राम मय सब जग जानी,
सिय राम मैं सब जग जानी, सिय राम मैं सब जग जानी, सिय राम मैं सब जग जानी, करहूँ प्रणाम जोरी जुग पानी,
करहु प्रणाम जोरी जुग पानी,
हो करहूँ प्रणाम जोरी जुग पानी,
करहु प्रणाम जोरी जुग पानी।
सर्वत्र परमात्मा विराजमान है। सीताराम जी के रूप में संपूर्ण जगत को तुलसीदास जी महाराज ने अनुभव किया। श्री सुखदेव जी महाराज कहते हैं सूक्ष्म रूप का भी हम दर्शन कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए बड़ी एकाग्रता की जरूरत है। और सच में मन बाहर बहुत दूर तक चला जाता है। एकांत में बैठ करके मन को अंतर की यात्रा कराओ, बड़ा कठिन हो जाता है। परमात्मा का दर्शन हर जीव का परम जीवन सिद्ध, जन्म सिद्ध अधिकार है। और हर व्यक्ति को भगवान का दर्शन प्रतिदिन होता है। कब? रात्रि में जब व्यक्ति सोता है तो व्यक्ति के इंद्रियों की बहिर्मुखता रुक जाती है, अंतर्मुखता होती है। जीव का प्रवाह प्रवृत्ति बाहर की ओर नहीं होती। जो व्यक्ति सोता है रात्रि में भगवान का संग प्राप्त करके, दर्शन प्राप्त करके, मिलन प्राप्त करके प्रातःकाल कितने आनंद में रहता है।
दिन भर जड़ पदार्थों के साथ रहते रहते यह जीव श्रांत हो जाता है। कई बार व्यक्ति कहता है मैं बहुत थक गया, भोजन भी नहीं चाहिए, मुझे सो लेने दो। हरा थाका व्यक्ति सुबह जब उठता है तो क्या कहता है? सुखम अहम अस्वाप्सम न किंचित अहम अवेदिसम। बड़े आनंद में मैं था, बहुत आनंद आया, बहुत सुंदर नींद आई। केवल अनुभवैक गम्य है। कहां से उसको शक्ति मिल गई जी कि प्रातःकाल वो पुनः शक्ति को प्राप्त करके कार्य करने लगा। अंतर्यामी परमात्मा का दर्शन मिलन होता है और उस परम चैतन्य से इस जीव को शक्ति मिलती है और सुबह उठकर के कार्य करने में सक्षम हो जाता है। सुसुप्ति आती है, निद्रा आती है तमोगुण के कारण। और यदि जागृत अवस्था में व्यक्ति को भगवत अनुभव ऐसा हो जाए तब तो पूछना ही क्या, फिर तो जड़ भरत जी जैसा ही जीवन हो जाए। उस परम चैतन्य आनंद कंद का अनुभव यदि जागृत अवस्था में ध्यान काल में हम कर लें तो पूछना ही क्या, फिर तो सब कुछ रहते हुए, सब कुछ के बीच में रहते हुए अपना अलग व्यक्ति अनुभव करता है। इसलिए बंधुओं, हम बहिर्मुख बहुत और अंतर्मुख कम होते हैं। सूर्य को देखने के लिए किसी दीपक की जरूरत नहीं, वैसे आत्म तत्व को, परमात्मा को अनुभव करने के लिए कोई उपकरण की जरूरत नहीं है। केवल बहिर्प्रवृत्ति हमारी रुक जाए, अंतर्मुखता हो जाए, हमारे विकार दूर हो जाएं, भगवान का दर्शन हमें प्रत्यक्ष हो सकता है। सुखदेव जी महाराज कहते हैं कि केचित स्वदेहांतर हृदयावकाशे प्रादेश मात्रम पुरुषम बसंतम। हमारे हृदय में भगवान दर्शन देते हैं, लेकिन पहले इन विकारों को तो दूर करो। यस्य रागादीनानो मनो दूषितम, यस्य
यस्य रागादीनानो मनो दूषितं,
यस्य रागादीनानो मनो दूषितम,
यस्य रागादीनानो मनो दूषितं,
तेन तीर्थं प्रयागं गतं मानवा,
तेन तीर्थं प्रयागं गतं वानवा।
तेन तीर्थं प्रयागं गतं मानवा,
तेन तीर्थं प्रयागं गतं वानवा।
यस्य कामादीनानो मनो दूषितं,
यस्य कामादीनानो मनो दूषितं,
तेन तीर्थं प्रयागं गतं मानवा,
तेन तीर्थं प्रयागं गतं वानवा।
काम क्रोध आदि विकारों से जिसका मन दूषित नहीं हुआ, उसका घर ही तीर्थ बन जाता है। वो तीर्थ में न जाए तो भी संपूर्ण तीर्थ वहां आ जाते हैं। श्री सुखदेव जी महाराज ने कहा, अपने मन के विकारों को दूर करना जीव के सामर्थ्य से बाहर है, इसलिए भगवान की शरणागति सर्वोत्तम है। कि यत् कीर्तनम यत् स्मरणम यदीक्षणम यद वंदनम यत् श्रवणम यदर्हणम लोकस्य सद्यो विधुनोति कल्मषम तस्मै सुभद्रस्रवसे नमो नमः। भगवत दर्शन, भगवत प्राप्ति और मुक्ति का साधन सुखदेव जी महाराज बता रहे हैं कि भगवान के नाम कीर्तन करने से, Bhagwat Katha श्रवण करने से, भगवत चरणों में वंदन करने से, भगवत स्वरूप का ध्यान करने से पापी से पापी व्यक्ति के पाप नष्ट होते हैं और मन अंतःकरण निर्मल होता है। ऐसे पतित पावन श्री कृष्ण के चरणों में हम बारंबार प्रणाम कर रहे हैं। और भगवान को प्रसन्न करने के लिए कितना सुंदर मार्ग बताया है सुखदेव जी महाराज ने। आप सीधे भगवान को पाना चाहो, दर्शन करना चाहो, थोड़ा कठिन है। इसलिए भगवान के समीप जाने के लिए संत महापुरुषों का अनुग्रह परम आवश्यक है। तो श्री सुखदेव जी महाराज कहते हैं, अगर भगवान की पूर्ण कृपा जल्दी चाहते हो तो क्या करना चाहिए? भगवान के प्रेमी जनों को याद करके भगवान को याद किया करो। भोग लगाना है तो भगवान से प्रार्थना करना, प्रभु ये सूखा रूखा है भोग, लेकिन आपने जैसे सबरी के बेरों को पाया था, जैसे आपने सुंदर गोपियों के मक्खन को पाया था, मट्ठे को पाया था, हे श्याम सुंदर, जैसे आपने विदुरानी के केले के छिलके प्रेम से पाए थे, उसी प्रकार मेरा सूखा रूखा इस भोग को आप आरोगिए। ऐसी भावना प्रभु के चरणों में अर्पण करना चाहिए। श्रियः पतिर्यज्ञपतिः प्रजापतिः धियां पतिर्लोकपतिर्धरापतिः पतिर्गतिश्चान्धकवृष्णि सात्वतां प्रसीदतां मे भगवान सतां पतिः।
भगवान के इन समस्त प्रेमियों को याद करके जब भगवान को याद करोगे तब भगवान बहुत जल्दी आप पर प्रसन्न होंगे। जैसी कृपा आपने वसुदेव देवकी पर की, नंद यशोदा पर की, गोपियों पर की, ग्वाल बालों पर की, वैसी कृपा मुझ पर भी प्रभु प्रदान करिए। भगवान की शरणागति के अतिरिक्त कोई मार्ग जीव का कल्याण नहीं कर सकता, ये भी बताया है कि तपस्विनो दान परायसस्विनो मनस्विनो मंत्र विदाह सुमंगलाः क्षेमं न विन्दन्ति विनाय दर्पणं तस्मै सुभद्रस्रवसे नमो नमः। कोई व्यक्ति कितना तप कर ले, दान कर ले, कितना मन को एकाग्र कर ले, कितना व्यक्ति वेद को कंठस्थ कर ले, लेकिन क्षेमम न विन्दन्ति, कल्याण होने वाला नहीं। फिर उपाय क्या है कल्याण का? बोले केवल भगवान के चरण शरण में जाओ, तुम्हारा कल्याण हो जाएगा। और भगवान के चरण शरण में जाने का, भगवान का हमारा क्या संबंध है, इस संबंध को श्रीमद् भागवत, श्री रामायण, वेदांत उपनिषद, वेद से हमें ज्ञान मिलता है। सदगुरुजन ही हमें ज्ञान देते हैं कि जगत का हमारे साथ संबंध अनित्य है, नित्य संबंध प्रभु के साथ है और हम जीव के परतंत्र रहने वाले हैं, भगवान स्वतंत्र हैं। हम भगवान के आराधक हैं, भगवान हमारे आराध्य हैं। भगवान हमारे पूज्य हैं, हम पूजक हैं। भगवान हमारे प्रियतम हैं, हम भगवान के प्रेमी हैं। हम भक्त हैं, हमारे आराध्य प्रभु भगवान हैं। इस प्रकार के संबंध का ज्ञान सदगुरु कराते हैं। भागवत के सामने अन्य पुराण इसलिए श्रेष्ठ नहीं क्योंकि श्रीमद् भागवत में सर्वत्र जीव ईश्वर के संबंध को अनुभव कराया है, जीव के कर्तव्य को बताया है और भगवान के वैभव का वर्णन किया है। नारद जी व्यास जी से ही तो कहते हैं, यथा धर्मादयश्चार्था मुनिवरे अनुकीर्तिताः ना तथा वासुदेवस्य महिमा ह्यनुवर्णितः।
आपने धर्म अर्थ काम मोक्ष की बड़ी चर्चा की, लेकिन वो आनंद कंद प्रभु कैसे जन्म लेता है, कैसे लीला करता है, कैसे भक्तों को अपनाता है, ये तो आपने बताया ही नहीं। नारद जी ने कहा संतों की कृपा ना हो तो ये मार्ग मिलता नहीं। मेरे ऊपर भी संतों की कृपा हुई तब मैंने इस मार्ग को पाया है। तब श्रीमद् भागवत की रचना वेदव्यास जी ने किया। देखो, भागवत एक शोध ग्रंथ है। आपके जीवन में आप कभी दुख मांगोगे क्या? दुनिया में हर व्यक्ति दुखी है और जहां भी दुख दूर करने का उपाय मिलता है वहां लोग दौड़ते चले जाते हैं। अगर आपके पास कोई छड़ी हो जादू की कि ऐसे घुमा दिए रोग दुख दूर हो जाए व्यक्ति के, तो सारी दुनिया के लोग वहां पहुंच जाएंगे। सारी दुनिया के लोग, सब लोग दुख से डरते हैं। लेकिन भागवत में कुंती मां, जिसको प्रभु बहुत चाहते हैं, बहुत मानते हैं, तो कुंती मां क्या प्रभु से याचना करती है? जब प्रभु ने कहा जो चाहना हो सो चाह लो, मांग लो, तो कुंती मां हाथ जोड़कर एक प्रार्थना करती है, याचना करती है, मेरे को सदा सदा जीवन में दुख बना रहे, हे केशव मुझे इतना दुख दे दो, इतना दुख दो दो दे दो कि उसी प्रकार से मैं तड़प करके, व्याकुल होकर के, पुकार कर, क्रंदन कर तुम्हें याद करती रहूं जैसे पहले याद करती थी। जब तक करुण क्रंदन करते, करुण पुकार करते, अश्रुपूरित नेत्रों से आपको हम लोग पुकारते थे, तब तक आप हमारे नजदीक थे, पास में थे। और आज जब मेरे बेटा युधिष्ठिर को इस धरती का राज्य प्राप्त हो गया, सिंहासन मिल गया, तो आप हमें छोड़ करके दूर द्वारिका जा रहे हैं। इसका मतलब जहां प्रेम करुण पुकार नहीं है वहां आप नहीं हो। हे केशव, हमें वहां सुख नहीं चाहिए जिसमें आप हमसे दूर चले जाओ, बल्कि वो दुख हमें दे दो जिस दुख में आप हमारे नजदीक बने हो। कितने लोग होंगे दुनिया में जो दुख की याचना करें हो? कितने लोग होंगे दुनिया में जो सुख को छोड़ करके दुख की लालसा मन में रखते हो?
और वो कुंती मां दुख की याचना कर रही है, जिनका राज्य छीन लिया गया है, परिश्रम से पुत्रों के राज्य को छल करके ले लिया गया है, जिनको लाक्षागृह में जलाने का प्रयास किया गया, विष देकर मारने का प्रयास दिया किया गया, जिन कुंती सहित पांडवों को वन में बास दे दिया गया, जंगल में निवास दिया गया, द्रौपदी की लज्जा लूटने का प्रयास किया गया, जो आकाश के नीचे रहते हैं पांडव, घास की रोटी खाते हैं, इतना दुख भोगने के बाद भी कुंती मां कहती मुझे दुख दे दो। विपदः सन्तु नः शश्वत तत्र तत्र जगद्गुरो भवतो दर्शनम यत् स्यात् अपुनर्भव दर्शनम। इसलिए जिनके जीवन में दुख है ना, वो भगवान की कृपा मानना कि प्रभु आपकी कृपा है, इसलिए जीवन में दुख बना हुआ है। और भगवान को याद करना। बहुत ज्यादा सुख आने पर भगवान को भूल जाते हैं, फिर तो भोग में, विलास में, सुख में, वैभव में, उसी में डूब जाता है व्यक्ति। और अगर वैभव मिले भी तो कुंती मां की तरह, पांडवों की तरह भगवान के प्रति भक्ति रखना। सुख में फूलो मती, दुख में तड़पो मती, सुख में फूलो
मती, सुख में तड़पो मती,
सुख में फूलो मती, दुख में तड़पो मती, सुख में
सुख में फूलो मती, दुख में तड़पो मती।
प्राण जाए मगर नाम भूलो मती,
प्राण जाए मगर नाम भूलो मती, जाए मगर नाम भूलो मती।
तो कुंती मां ने दुख की याचना की हो, दुख की।
प्राण जाए।
और सुभद्रा बहन से प्रभु ने कहा, बहन तुम क्या चाहती हो, तुम भी बता दो। तो सुभद्रा जी ने हाथ जोड़ करके कहा, भैया अगर देना है तो आप अपने चरणों के पिंजड़े में मेरे मन रूपी पक्षी को बंद कर दो कि कृष्णत्वदीय पद पंकज पंजरांत अद्यैव मे विसतु मानस राजहंस प्राण प्रयाण समये कफवात पित्तैः कंठावरोधन विधौ स्मरणम कुतस्ते।
मेरा मन रूपी पक्षी आपके चरण रूपी पिंजड़े में बंद हो जाए तो मैं चाहूं भी तो आपका चरण छोड़कर मेरा मन दुनिया के विषयों में नहीं भटके, मैं ही आपसे याचना करती हूं। प्रभु ने दुख नहीं दिया कुंती मां को, बल्कि कहा जब तुम याद करोगी मैं उपस्थित हो जाऊंगा। तुमने बहुत जीवन में दुख भोगा है, लेकिन एक भक्त की याचना भावना कुंती मां की तरह रहती है। और बहन सुभद्रा को कहा कि अभी तो बाल्यावस्था है, जब बड़ी हो जाना तब मेरा स्मरण ध्यान पूजन अर्चन करना। बहन सुभद्रा ने कहा अंतिम समय में तो कंठ बंद हो जाता है, आपका नाम भी अगर कोई राम नाम ले तो राम नहीं निकलता, आम निकलता है मुख से। हाँ, इसलिए अद्यैव आज ही मेरा मन आपके चरणों में स्थिर हो जाए। बड़ी सुंदर चर्चाएं हैं श्रीमद् भागवत में, और भक्त की तो बड़ी महिमा का वर्णन किया है। और किसी ग्रंथ में प्रभु ने ये नहीं कहा कि अहम भक्त पराधीनः यस्वतंत्रैव द्विज, मैं भक्त के अधीन हूं, ऐसा प्रभु ने किसी भी पुराण में नहीं कहा। लेकिन श्रीमद् भागवत में अम्बरीश जी के प्रसंग में भगवान कहते हैं मैं भक्त के पराधीन रहता हूं। कई बार हम लोग अपने को भक्त मानने लगते हैं। कल हमने बताया था ना कि ब्राह्मण के ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है समाज की, देश की, सारे विश्व की। ब्राह्मण केवल ये सोच करके कि भगवान हमारी रक्षा के लिए विशेष रूप से अवतार लेते हैं, अभिमान आवे, अभिमान आने की जरूरत नहीं है, बल्कि भगवान ब्राह्मण और गौ दोनों की रक्षा करने के लिए इसलिए धरती पर आते हैं। भगवान ये सोचते हैं कि अगर ब्राह्मण बचा रहेगा, गौ बची रहेगी, तो सारे विश्व की, सारे धरती की रक्षा होती रहेगी। इसलिए नमो ब्रह्मण्य देवाय गो ब्राह्मण हिताय चा। और ब्राह्मण का एक ही काम है, तप करना, तप करना, तप करना। खूब तप करे, गायत्री मंत्र का जाप करे, अनुष्ठान करे, तपोमय जीवन हो तो उसका लाभ सारे समाज को प्राप्त होता है। तो ब्राह्मण और गौ दोनों का संरक्षण करना सारे समाज का काम है। और अगर ब्राह्मण, वेद और गौ सुरक्षित हो गए तो संपूर्ण धरती के लोग भी सुखी प्रसन्न रहेंगे।
भक्त और भक्ति ये दोनों बड़े अनुपम हैं। इसलिए भक्त हम अपने को केवल स्वरूप कर लें, तिलक लगा लें और वेशभूषा धारण कर लें, इसलिए केवल भक्त नहीं बन जाएंगे। भगवान ने उस प्रसंग में बात बताई है कि भक्त कौन है। ये दारागार पुत्राप्तान प्राणान वित्तमिमं परम हित्वा मां शरणं याताः कथं तां त्यक्तुमुत्सहे। जो व्यक्ति अपने माता पिता, भ्राता, बंधु, परिवार, कुटुंब सबको छोड़कर मेरी शरण में आ जाता है, धन वित्त को त्याग कर, प्राण से बढ़कर कुछ नहीं, लेकिन प्राण को भी जरूरत पड़े तो हमारे चरणों में अर्पण करने वाला हो, ऐसा पूर्ण समर्पित जो भक्त होता है, ऐसे भक्त के मैं अधीन रहता हूं। बोलिए भक्त और भगवान की
जय।
भगवान कहते मुझे सर्वस्व मानने वाला भक्त दुनिया में दुर्लभ है। और सच पूछा जाए तो भक्त के लिए ही भगवान अवतार लेते हैं, भक्त के लिए ही। देवता तो एक निमित्त रहते हैं, संसार की रक्षा तो एक निमित्त रहता है प्रभु के लिए, क्योंकि दुनिया की रक्षा करने के लिए, दुर्जनों का विनाश करने के लिए, धर्म की रक्षा करने के लिए भगवान को अवतार लेने की जरूरत नहीं है। ये कार्य भगवान वैकुंठ में रहकर कर सकते हैं। संकल्प कर लेंगे, धर्म की रक्षा होगी, अधर्म का विनाश भी हो जाएगा। परंतु ध्रुव जैसे भक्त को दर्शन देना है, स्पर्श करना है, अनुग्रह करना है, तो इस धरती में भगवान को अवतार लेना पड़ेगा। विदुरानी के हाथ के केले के छिलके पाने हैं तो प्रभु को इस धरती में आना पड़ेगा। विदुर जी को इसलिए प्रभु इतना मानते चाहते हैं, विदुरानी के हाथ का केला का छिलका इसलिए पाते हैं क्योंकि विदुर जी की विशेषता है। व्रतानि चेरे हरितोषणानि, जितने भी विदुर जी के सत्कर्म होते हैं वो सब भगवान को प्रसन्न करने के लिए होते हैं। भगवान मेरे ठाकुर जी मुझे मेरे प्रसन्न रहें, प्रभु का मंगल हो, प्रभु स्वस्थ रहें, ऐसा सब लोग मंगल कामना करते हैं।
हमारे राघवेंद्र सरकार जब मिथिलापुरी में गए ना, तो वहां की नारियां देवियां अट्टालिकाओं में चढ़ करके कहती हैं अपने बच्चों को गोद में लेकर, ये कौन आ रहे हैं? ए सश्रियो गच्छति राघवोद्य राम प्रसादान विपुलान गमिष्यन। मिथिलापुरवासी देवियां कहती हैं वही राम जी हैं। अयोध्यापुरवासी प्रातः मध्यान्ह सायंकाल जिन राघवेंद्र सरकार के मंगल के लिए याचना करते हैं, अपने लिए नहीं। कई लोग पूछते हैं कि रामायण में लिखा हुआ है कि राम जी को Ayodhya वासियों से इतना मोह क्यों? मोह तो खराब होता है। Ayodhya वासियों के प्रति इतना प्रेम क्यों राम जी का? बड़ी प्रशंसा की है राम जी ने। लंका विजय के बाद जब आए हैं अयोध्यापुरी और ऊपर से परिक्रमा करते हुए विमान से, तो अपने मित्रों से, क्या सुग्रीव जी से, क्या जामवंत आदि से बड़ी प्रशंसा की और कहा Ayodhya वैकुंठ से भी सुंदर है, वैकुंठवासी जनों से भी यहाँ के जन मुझे अत्यंत प्रिय है। अयोध्यावासिनः सर्वे जगन्नाथस्य मूर्तयः। क्यों इतने प्रिय हैं अयोध्यावासी? क्योंकि अयोध्यावासी भी तो राम जी को बहुत मानते हैं। मिथिलापुरवासी देवियां कहती हैं, अयोध्यापुरवासी नर नारी बालक युवा वृद्ध प्रातःकाल अपने इष्ट देव के सामने बैठते हैं तो यही कहते हैं हमारे राघवेंद्र सरकार राम जी स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, सुंदर बने रहें, आरोग्य बना रहे, ऐसे हजारों हजारों वर्ष तक बैठ करके अनुशासन करते रहें, हमें दर्शन देते रहें। ऐसे Ayodhya नर नारी लोग सभी प्रभु राम के लिए मंगल के लिए प्रार्थना करते हैं। जब राम जी वन को चले गए ना, तो चौदह वर्ष तक Ayodhya वासियों में किसी के बीच में घर में विवाह का कार्यक्रम नहीं हुआ। आप सोचिए, राम जी चौदह वर्ष तक वन में थे तो Ayodhya में किसी बालक बालिका का विवाह ही नहीं हुआ। किसी के घर में चौदह वर्ष तक शिशु का जन्म नहीं हुआ हो। और तो और Ayodhya में रहने वाली गैया के भी कोई वत्स जन्म नहीं लेता। और तो और वाल्मीकि महर्षि कहते हैं, अपि वृक्षा परिम्लानाः सप सपुष्पांकुर कोरकाः चौदह वर्ष तक Ayodhya के वृक्षों में, लताओं में कलियां, फूल और फल नहीं लगे हो, राम जी के याद में, राम जी के वियोग में। इतना अयोध्यावासी जब राम जी को मानते हैं तो प्रभु का एक सिद्धांत है, ये यथा माम प्रपद्यन्ते ताम तथैव भजाम्यहम। मुझे जो जैसा जितना मानता है मैं भी उसको वैसा उतना ही मानता हूं। विदुर जी इसलिए प्रिय हैं। विदुर जी के घर में केले के छिलके पाने पहुंच गए भगवान, और दुर्योधन के छप्पन व्यंजन को ठुकरा दिया प्रभु ने, क्योंकि दुर्योधन भक्त नहीं था, भगवान को जादूगर कहता था, जादूगर। और श्री विदुर जी भगवान को साक्षात परब्रह्म के रूप में अनुभव करते थे। व्रतानि चेरे हरितोषणानि, ये, ये सारे मर्म जीवन में सीखने के लिए हैं। वो केवल इस कान से सुने इधर से निकाल दिए, इसके लिए नहीं। इसलिए प्रभु विदुर की झोपड़ी में गए, विदुरानी के केले के छिलके पाए, क्योंकि विदुर विदुरानी अपने लिए कोई व्रत नियम संयम तप नहीं करते थे, बल्कि व्रतानि चेरे हरितोषणानि, सारे सत्कर्म भगवान को प्रसन्न करने के लिए करते थे। और अपने लोग हनुमान जी को भोग भी लगाएंगे तो हे हनुमान जी पहले मेरा मकान बन जाए तब मैं एक किलो लड्डू का भोग लगाऊंगा, है ना। मेरे बच्चे का विवाह हो जाए तो हनुमान जी सवा किलो भोग लगाएंगे, हमारी नौकरी लग जाए तो ऐसा काम करेंगे, ऐसा करते हैं। अगर हनुमान जी कहें कि भैया पहले भोग लगा दो, मैं तुम्हारा काम बाद में करूंगा, तो आप हनुमान जी से कहोगे ऐसा घाटे का सौदा मैं नहीं करता, पहले आप मेरा काम करो। हा? भक्त चरित्र से हमें यही सीख मिलनी है, यही सीखना है। भक्त जीवन में सुख नहीं दुख मांगता है कि मैं करुण भाव से प्रभु को पुकारता रहूं और मुझे कुछ नहीं चाहिए। भक्त अपने लिए नहीं बल्कि अपने प्रियतम भगवान के लिए मंगल की कामना करता है। मिथिलापुरवासी इसलिए प्रिय हैं क्योंकि उन सब ने प्रभु के लिए मंगल गान किया है। भगवान इस धरती पर अवतार लेते हैं भक्तों के दर्शन करने के लिए, भक्तों से मिलने के लिए।
जब भक्त नहीं होंगे, जब भक्त नहीं होंगे, भगवान कहाँ होगा।
जब भक्त नहीं होंगे भगवान कहाँ होगा। जब भक्त नहीं होंगे
भगवान कहाँ होगा।
जब भक्त नहीं होंगे भगवान कहाँ होगा। जब भक्त नहीं होंगे भगवान कहाँ होगा।
जब भक्त नहीं होंगे
भगवान
गा लीजिए प्रेम से ताली बजा के।
हर एक समस्या का, हर एक समस्या का समाधान कहाँ होगा।
हर एक समस्या का समाधान कहाँ होगा।
जब भक्त नहीं होंगे भगवान कहाँ होगा।
जब भक्त नहीं होंगे भगवान कहाँ होगा।
मेहमान भी आते हैं, मेहमानी भी होती है।
मेहमान भी आते हैं, मेहमानी भी होती है।
पर सुदामा के जैसा,
पर सुदामा के जैसा
मेहमान कहाँ होगा।
पर सुदामा के जैसा मेहमान कहाँ होगा।
हरि बोल।
जब भक्त नहीं होंगे भगवान कहाँ होगा।
जब भक्त नहीं होंगे भगवान कहाँ होगा।
प्रेमी भी हुए लाखों और प्रेम भी होता है।
प्रेमी भी हुए लाखों और प्रेम भी होता है।
पर मीरा के जैसा,
पर मीरा के जैसा
कोई प्रेम कहाँ होगा।
पर मीरा के जैसा कोई प्रेम कहाँ होगा।
जब भक्त नहीं होंगे भगवान कहाँ होगा।
जब भक्त नहीं होंगे भगवान कहाँ होगा।
हर एक समस्या का समाधान कहाँ होगा?
हर एक समस्या का समाधान कहाँ होगा?
समाधान कहाँ होगा?
समाधान कहाँ होगा?
बोलिए भक्तवत्सल भगवान की।
जय।
जब भक्त नहीं होंगे भगवान कहाँ होगा?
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 भक्त के परवश होकर के भगवान इस धरती पर उतर आते हैं। और भक्त की भावना क्या होती है? मेरे ठाकुर, मेरे प्रभु, मेरे आराध्य ही सर्वस्व है मेरे। ऐसी भावना जब भक्त के अंदर हो, विशुद्ध प्रेम हो, विशुद्ध भक्ति हो, तभी भगवान भक्त को अपनाते हैं। और जब ऐसी भावना हो तो भगवान पुत्र बन करके भी आ जाते हैं। कपिल देव जी महाराज पुत्र बन करके आए ना भगवान ही साक्षात। और मां को कितना सुंदर उपदेश दिया है श्रीमद् भागवत में। कपिल देव जी का देवहूति का उपाख्यान कितना मार्मिक है, कितना अद्भुत है, कितना हृदयग्राही है। भगवान कपिल देव से मां पूछती है कि दुनिया में व्यक्ति का मन क्यों भटकता है? बोले वासना ही मन को खींच करके संसार की ओर ले जाती है। न चाहते वे भी मन इंद्रियां संसार की ओर भटकते हैं, आकर्षित होते हैं। क्यों? क्योंकि मन में, चित्त में, अंतःकरण में जो वासना बैठी हुई है, वासना ही संसार की ओर भटकाती है। जैसे कपूर है, वासना क्या है? बोले हाथ में जैसे कपूर ले लो, फेंक दो तो भी हाथ में कपूर की गंध आती है ना, वैसे ही वासना है। इस जन्म में हमने भले विषयों का त्याग कर दिया, लेकिन कई जन्मों में, कई जन्मांतरों में जो विषयों के प्रति प्रवणता है, लालसा है, भोग्य बुद्धि रही है, वही हमें बार बार संसार की ओर ले जाती है। मां ने कहा इन इंद्रियों से, इस मन से मैं बहुत परेशान हूं, किस प्रकार से मन को, इंद्रियों को मोड़कर प्रभु चरणों में स्थिर करूं, कृपा करके बताओ।
मां ने एक और प्रश्न किया, हे कपिल, व्यक्ति सुख पाने के लिए कर्म करता है, लेकिन तो सुख तो मिलता नहीं, दुख क्यों मिलता है? तीसरा प्रश्न मैया ने किया, महापुरुषों ने कहा है कि शरीर चौबीस तत्व से बना है, अगर इस चौबीस तत्व से बने प्रकृति का हमें ज्ञान हो जाए और पुरुष तत्व का ज्ञान हो जाए तो फिर पुनः जन्म नहीं लेना पड़ता, कष्ट भोगना नहीं पड़ता। भगवान कपिल ने बड़े सुंदर ढंग से मैया के सारे प्रश्नों का समाधान किया है। मां देख, वासना को मिटाना बड़ा कठिन है, इंद्रियों को रोकना बड़ा कठिन है, लेकिन मोड़ना सरल है। वासना केवल बार बार प्रभु चरणों के ध्यान से, सुंदर भगवत चरित्रों को श्रवण करने से, भागवत पुरुषों के संग से, भगवत नाम संकीर्तन करने से, निष्काम निस्वार्थ भाव के सत्कर्म करने से व्यक्ति की वासना धुलती है। और ये सब करने में कई जन्म लग जाएंगे, इसलिए सच्चा उपाय है भगवान के चरणों में समर्पित हो जाओ, शरणागति कर लो, सारी जिम्मेदारी उन पर छोड़ दो। नेत्र का काम है रूप को देखना, रूप को नेत्र देखेंगे उनको रोकना कठिन है, लेकिन जगत के रूप को अब तक देख लिया, अब नेत्रों को प्रभु की ओर मोड़ दो, प्रभु का दर्शन करो, इसी में तुम्हारा कल्याण हो जाएगा। कान से दुनिया की बड़ी katha गाथा सुनी, लेकिन अब प्रभु की katha गाथा सुने। मन से दुनिया के विषयों का बड़ा मनन कर लिया, अब प्रभु का मनन करें। चित्त में सारी दुनिया के पदार्थों को न जाने कितने जन्मों से हमने बसाया है, अब केवल प्रभु को बसा लो, बस तुम्हारा कल्याण हो जाएगा। नहीं तो मां, जैसे कई चोर मिल करके घर वाले को लूट लेना, उसी प्रकार से शरीर ही एक घर है, मकान है, और इसका मालिक है जीव। और चोर इसमें कितने हैं? ग्यारह चोर बैठे हुए हैं अंदर। पांच कर्मेंद्रियां, पांच ज्ञानेंद्रियां, एक मन। ग्यारह चोर मौका पाते ही इस जीव रूपी मालिक को खींच करके ढकेल देते हैं संसार की ओर। अपने गंतव्य प्रभु के समीप पहुंचने के लिए हे मां, ये शरीर प्रभु ने रथ के रूप में दिया है। जैसे कोई व्यक्ति रथ में बैठ करके अपने गांव जाता है, कोई शहर जाता है, आजकल गाड़ियां हो गई, पहले रथ, इसलिए वेदांत में रथ का दृष्टांत दिया है। रथ में आप बैठ जाओ, उसमें घोड़े लगे हुए हैं, जुते हुए हैं, और उन घोड़ों के ऊपर लगाम लगी हुई है। सारथी न बैठे तो काम बनने वाला नहीं है। तभी आप अपने गंतव्य तक पहुंच सकते हैं जब रथ भी ठीक हो, रथ में घोड़े बंधे हो, घोड़ों घोड़े की लगाम भी ठीक हो, लगाम सारथी के हाथ में हो, फिर रथी जो रथ में बैठा है वो सही तरीके से अपने गंतव्य तक पहुंच सकता है। एक भी गड़बड़ हुआ तो गंतव्य तक पहुंचना असंभव हो जाएगा। लगाम छोड़ दो, घोड़े इधर उधर रथ को ले जाएंगे, गड़बड़ हो जाएगा। उसी प्रकार से शरीर ही रथ है मैया। हम सबको ये शरीर रूपी रथ प्रभु ने दिया है। और इस शरीर रूपी रथ में घोड़े कितने हैं? दस घोड़े हैं, पांच कर्मेंद्रियां, पांच ज्ञानेंद्रियां, ये घोड़े हैं। लेकिन घोड़े को बस में करने की एक रस्सी होती है ना, जिसको लगाम बोलते हैं। वो लगाम क्या है? हमारा मन ही लगाम है। लगाम, लगाम जानते हैं ना, जो मुख में घोड़ों के बंधी रहती है और उसको पकड़ करके सारथी बैठता है। हमारा मन ही लगाम है, इंद्रियां घोड़े हैं, और सारथी कौन है? बुद्धि ही सारथी है। यानी बुद्धि के बस में मन हो तो मन के बस में इंद्रियां हो, और तब आप अपने गंतव्य तक पहुंच सकते हैं। और इस शरीर रूपी रथ में रथी कौन बैठा है? बोले जीवात्मा है। जीवात्मा तभी अपने गंतव्य प्रभु के समीप पहुंच सकता है जब इसकी बुद्धि रूपी सारथी ठीक हो, और ये बुद्धि रूपी सारथी मन को अपने बस में किए हो, और मन के बस में इंद्रियां रूपी घोड़े हों, तभी एक साधक, एक भक्त अपने लक्ष्य तक पहुंच सकता है। नहीं तो एक अकेला व्यक्ति क्या करेगा? वो सारे लुटेरे लूट लेते हैं। उसी प्रकार से सारी इंद्रियां मन मिल करके इस मालिक को लूट लेते हैं। मां, हर व्यक्ति सुख चाहता है, पर दुख इसलिए मिलता है क्योंकि दुनिया में सुख है ही नहीं।
दुनिया में केवल सुखाभास है। कितना बड़ा पद मिलता जाए मिलता जाए, लेकिन अंत है ही नहीं, क्योंकि नास्तिरल्पे सुखा महतिरस्ति। महान में ही सुख है, आनंद है, अल्प में सुख है ही नहीं। इसलिए महानता तो केवल एक प्रभु में है। कोई व्यक्ति जैसे पोस्ट ऑफिस में जाए, पांच किलो सब्जी मांगे, मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा, क्योंकि वहां सब्जी नहीं मिलती। सब्जी के दुकान में मिलेगी, वहां तो पोस्ट ऑफिस में कार्ड वार्ड मिल जाएंगे। दुखालय मशाश्वतम, भगवत गीता में भगवान कहते हैं ये जगत क्या है? दुख का खजाना है, दुख का घर है, दुख का आलय है। सुख तो केवल प्रभु के समीप में। भगवान कपिल उपदेश दे रहे हैं मां देवकी को, मां अपनी मां को। और इसीलिए महापुरुषों ने क्या कहा है? मिलता है सच्चा सुख केवल प्रभु राम आपके चरणों में। मिल
मिलता है सच्चा सुख केवल प्रभु राम आपके चरणों में। मिलता है सच्चा सुख केवल प्रभु राम आपके चरणों में। यह विनती है पल पल छिन छिन रहे ध्यान आपके चरणों में। यह
यह विनती है पल पल छिन छिन रहे जान आपके चरणों में।
भगवत चरणों में ही सुख है, भगवत अन्यत्र कहीं सुख है ही नहीं, हो सुखाभास है। भगवान कपिल ने मां देवहूति को सुंदर चर्चा के द्वारा आत्मज्ञान बताया। और तीसरा प्रश्न मैया का कि प्रकृति पुरुष का ज्ञान हो जाए तब इस प्रकृति के संबंध से मुक्ति मिलती है। मां ने पूछा प्रकृति क्या है, पुरुष क्या है? भगवान कपिल ने कहा मां अपने लोगों का जो शरीर है ना, ये चौबीस तत्वों से बना है और पच्चीसवां तत्व हुई जीव तत्व है, पुरुष तत्व है, भगवान का अंश है। तो अपना शरीर चौबीस तत्व से कौन कौन से बना है जरा गिन लीजिए। पांच महाभूत हैं इसमें, पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश। पांच कर्मेंद्रियां हैं, हाथ पैर आदि। पांच ज्ञानेंद्रियां हैं, चक्षु, श्रोत्र, त्वग आदि। कितने हो गए?
बोलो पंद्रह। और पांच तन्मात्राएं, शब्द, रूप, रस, गंध, स्पर्श, कितने हो गए? मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार, चार, इनको जोड़ दो, कितने हो गए? चौबीस तत्व से बना हुआ हम सबका ये शरीर है। इसी को प्रकृति कहते हैं। ये अनित्य है, नश्वर है, लेकिन सूक्ष्म शरीर बन करके जीव को सदा जगत में भटकाता रहता है। प्रकृति का स्वरूप ये शरीर। जब जीव पूर्ण रूप से मुक्त होता है तो विरजा नदी में जब गोता लगाता है तो इसका सूक्ष्म शरीर भी नष्ट हो जाता है और फिर दिव्य स्वरूप प्राप्त करके भगवान के वैकुंठ में जीव जाता है। सायुज्यम समवाप्य नंदति चिरम तेनैव धन्यः पुमान। भगवान के दिव्य सानिध्य को प्राप्त कर ये जीव अनंत काल तक आनंद का अनुभव प्राप्त करता है। यही हर जीव का लक्ष्य है, गंतव्य स्थान है। पच्चीसवां तत्व जीव तत्व, पुरुष तत्व है। मां ने कहा उस स्वरूप को जानने के लिए, अनुभव करने के लिए तो मेरे पास कोई उपाय नहीं है। भगवान कपिल ने बताया, मां उस पच्चीसवें तत्व को समझने के लिए, अनुभव करने के लिए पहले अष्टांग योग करना पड़ता है। मां ने पूछा अष्टांग योग क्या है? भगवान कपिल ने कहा यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि जब लगती है तब साधक को इस शरीर का अलग अनुभव और शरीर से भिन्न पुरुष तत्व का, जीव तत्व का अलग अनुभव और उसको भी शक्ति देने वाले अंतर्यामी प्रभु का अलग अनुभव होता है। आजकल योगा करते हैं ना, प्राणायाम कर लिए तो कहते हैं योगा हो गया, लेकिन यम का अर्थ होता है महाराज पांच पांच प्रकार जब हमारे पास साधन हो तब हम यम युक्त कहलाते हैं। कर्म करने पर जो फल मिले उसमें संतुष्ट रहना, चोरी नहीं करना, आज जितनी आवश्यकता है उतना रखना, कल के लिए संग्रह नहीं करना, असत्य नहीं बोलना और ब्रह्मचर्य का पालन करना। ये पांच प्रकार मिल करके तब यम कहलाता है। ऐसे ही नियम है, एक आसन पर बारह घंटे बैठ करके भगवत चिंतन करना, ये आसन की सिद्धि है। लेकिन यहां तीन घंटे में कितने आसन बदलने पड़ते हैं? हाँ, श्री बद्रीनाथ में जब अष्टाक्षरी में चालीस दिन का अष्टाक्षर मंत्र का हमने अनुष्ठान किया तो महाराज पंद्रह पंद्रह घंटे बैठने पड़ते थे, तब पता चला कितना कष्ट होता है। यहां तो भगवत गुणानुवाद में कुछ पता ही नहीं चलता, तीन चार घंटे कैसे निकल गए। तो एक आसन पर दस बारह पंद्रह घंटा बैठ करके भगवत चिंतन करना। भगवान भाष्यकार Ramanujacharya जी ने भक्ति की बड़ी सूक्ष्म व्याख्या की है। तैल धारा वद विच्छिन्न स्मृति संतान रूपा भक्ति। भक्ति की उत्कृष्ट अवस्था होती है कि एकांत में हम बैठ जाएं और मन को प्रभु चरणों में लगाएं। मन एक मिनट क्या एक क्षण भी यत्र तत्र न भटके, केवल प्रभु के स्मरण में रहे, प्रभु के ध्यान में रहे। जैसे तेल टीन में भरा हो, छेद करके इसे उलट दो, जब तक तेल भरा है धारा नहीं टूटेगी। वैसे ध्यान के लिए, साधना के लिए, उपासना के लिए हम बैठे, हमारा मन प्रभु के अतिरिक्त अन्य विषयों का चिंतन न करे। यही भक्ति का उत्कृष्ट स्वरूप है। ऐसा श्री Ramanujacharya Swami जी महाराज अपने श्री भाष्य में अनुभव कराते हैं। और ऐसा ही अनुभव स्वयं अपने जीवन में भाष्यकार Ramanujacharya स्वामी जी ने किया। यो नित्यमच्युत पदाम्बुज युग्मरुक्म व्यामोहतः तदितराणि तृणाय मेने। अपने लोगों का व्यामोह तो धन दौलत में, विषयों में, मान सम्मान में, सब में है, लेकिन हमारे आचार्य श्री Ramanujacharya जी का व्यामोह किसमें था? भगवान के दिव्य चरणार विंदों में था। यो नित्यमच्युत पदाम्बुज युग्मरुक्म व्यामोहतः, व्यामोह, व्यामोह माने अत्यंत प्रीति, अत्यंत लगन, और अगर बहुत सीधे सरल भाषा में कहना चाहो तो पागलपन। अपना पागलपन जगत के विषयों में है, लेकिन भगवान भाष्यकार Ramanujacharya जी का व्यामोह किधर है? भगवत चरणार विंदों में। आसन सिद्धि, प्राणायाम के द्वारा मन को एकाग्र करने की बड़ी शक्ति मिलती है, तो प्राणायाम भी करें। और जब प्राणायाम सिद्ध हो जाएगा ना तो प्रत्याहार अपने आप आ जाएगा। फिर जहां इंद्रियां चाहेंगी वहां नहीं भागेंगी, फिर आप जहां चाहोगे वहां। श्री षटकोप सूरी ने शास्त्र गीति में बड़ा सुंदर अनुभव किया है, बहुत सुंदर दिव्य अनुभव किया है। हमारे आलवारों ने अपने दिव्य प्रबंधों में भगवान का बहुत नजदीक से अनुभव किया है।
और हमारे मध्य में देखिए Swami जी, सप्तसागर वाले नेपाली मंदिर वाले Swami जी महाराज पधारे हुए हैं। आपको तो दिव्य गाथाओं का भी अनुभव है और आपके लघु भ्राता अनुज श्री को तो संपूर्ण संपूर्ण दिव्य प्रबंध ही कंठस्थ है। ऐसे महापुरुष देखिए आप पधारे हैं। हमारे विजय राघव के पूज्य श्री महाराज जी पधारे हुए हैं। आपका करतल ध्वनि से स्वागत करिए। देखने में इतने लघु हैं, लेकिन महाराज इनको एक तरफ पलड़े में रख दिया जाए, एक तरफ शास्त्र रख दिया जाए, दोनों बराबर हो जाएंगे। हाँ, तो सटकोप सूरी जी कहते हैं कि देख मन, अभी तक तू जिधर मुझे ले जाता था मैं तेरे पीछे पीछे भागता था। हे मन, अभी तक तू मुझे जिधर ले जाता था तेरे पीछे पीछे भागता था, लेकिन अब मैंने संसार की अपेक्षा बड़े सुंदर स्वरूप का दर्शन कर लिया है, बड़े दिव्य स्वरूप का मैंने दर्शन कर लिया है। अब मुझे अनुभव हो गया है कि इन प्रभु के अतिरिक्त जितना ब्रह्मांड में है वो सब कुछ तुच्छ है। इसलिए अब मैंने इनको पहचान लिया है। जब तक इनको मैंने देखा नहीं था, पहचाना नहीं था, जब तक प्रभु का अनुभव मैंने नहीं किया था, तब तक तू मुझे जन संसार में भटका रहा था, जिधर चाहता मुझे ले जाता था, लेकिन अब मैं तेरे पीछे भागने वाला नहीं हूं। अब जिधर मैं चाहूंगा उधर तुझे जाना पड़ेगा। ये स्वयं अपने मन से कहते हैं आलवार। और जब ऐसा हो जाए तो पूछना ही क्या, फिर तो आनंद ही आनंद है। हो प्रत्याहार, विषयों से इंद्रियां अपने आप हट जाती हैं, जहां चाहो वहां स्थिर हो जाती हैं। और इस, जब प्रत्याहार सिद्ध हो गया ना, तो अपने आप धारणा भी सिद्ध हो जाएगी। धारणा फिर आप जहां चाहोगे प्रभु के चरणारविंदों में, मुखारविंद में, भगवत स्वरूप में, रूप में, वहां मन स्थिर हो जाएगा, उसे ध्यान कहते हैं। और जब ध्यान सिद्ध हो जाएगा तो समाधि अपने आप लग जाएगी। ये परस्पर सापेक्ष है, कड़ी है। आप चाहो सीधे समाधि लगा लो, बिना यम नियम आसन प्राणायाम की सिद्धि के असंभव है। फिर तो एक जगह हम बड़े बहुत ही इस जगत में उनकी प्रसिद्धि है, भगवान के रूप में प्रसिद्धि है, नाम नहीं लेंगे क्योंकि सीधा प्रसारण चल रहा है, संभवतः वो लोग भी देख रहे होंगे, किसी को कष्ट नहीं हो, लेकिन मन में आ गया, स्मरण आ गया तो क्या कहें, ना बताएं तो भी मन में रह जाएगा। तो एक जगह हम गए, बहुत जगत प्रसिद्ध, भगवान के रूप में भी उनकी प्रसिद्धि है।
जहां गए महाराज तो देखे कि हजारों लोग, युवक लोग, युवक युवतियां ऐसे ध्यान में बैठे हुए थे। हमें बड़ा आश्चर्य लगा, हमने कहा इतना ध्यान तो लगता नहीं और घंटों से लोग बैठे हुए हैं, क्या कारण है? तीन चार दिन और हम वहां रहे। एक बड़े अच्छे सज्जन सात्विक व्यक्ति मिले। हमने कहा भाई क्या ये यम नियम आसन प्राणायाम बहुत दिनों से कर रहे हैं, क्या इनकी समाधि लगी हुई है? तो उन्होंने जो बताया वो सुनकर के बड़ा दुख हुआ। बोले आजकल वो कुछ पदार्थ होता है ना, वो जल में डाल करके और उसको पिला देते हैं तो समाधि लग जाती है। क्या बोलते हैं उसको, क्या नाम है, अल्कोहल बोलते हैं क्या, जो भी होता हो भगवान। तो ऐसी समाधि से मिलने जुलने वाला कुछ नहीं हो, और समाधि ऐसे नहीं लगती है, इसका एक क्रम है। और जब एक क्रम बन करके पहुंचता है समाधि अवस्था में साधक, तो ये शरीर अलग और अपनी आत्मा अलग अनुभव होती है और अंतर्यामी परमात्मा अलग अनुभव होते हैं। फिर शरीर ऐसे ही जैसे भवन दिख रहा है ना बाहर हाल, और आप अपने को अलग देख रहे हो ना, इसी प्रकार से शरीर अलग और ये चेतन तत्व जीव तत्व अलग अनुभव होता है। और इसके अंतर विराजमान शक्ति देने वाले परमात्मा का भी दिव्य दर्शन अनुभव होता है। इसी को अष्टांग योग के द्वारा भगवत प्राप्ति बताया गया है। माने का ये तो मार्ग बड़ा कठिन है। हमारे आचार्य जी बताया करते थे, श्री पूज्य वरदाचार्य Swami जी, कि जैसे जैसे साधक की साधना परिपक्व हो जाती है तो नारियल की तरह उसका जीवन हो जाता है। जैसे नारियल में प्रारंभ में केवल जल रहता है, उसको डाब बोलते हैं, इधर तो होता नहीं, दक्षिण में होता है डाब। और जब उस नारियल फल के अंदर जल और परिपक्व हो जाता है तो उसको मलाई बोलते हैं। नारियल को बघारते हैं, काटते हैं, फिर उसमें से पानी निकालते हैं, फिर उसमें अंदर मलाई रहता है, बहुत कोमल रहता है, बहुत मधुर रहता है। और जब वो और परिपक्व हो जाता है तो अंदर गरी बन जाती है, और जब और परिपक्व हो जाता है तो उस खोपड़ी से वो नारियल का फल अलग हो जाता है, गोला, उसको ऐसे हिलाओ तो बजता भी है। उसी प्रकार से यह साधक जब सिद्ध अवस्था में पहुंच जाता है तब अपने को अलग और प्रकृति को अलग अनुभव करता है। इसी को अद्वैत दर्शन में, समाधि में कहते हैं, सब कुछ अनुभव नहीं होता बल्कि एकाकार वृत्ति मानते हैं। लेकिन हमारे आचार्यों ने बड़ी सुंदर बड़ी सुंदर पद्धति से समाधि की व्याख्या की है कि जैसे एक पुष्प को देखने में कोई व्यक्ति तन्मय हो जाए, इतना तन्मय हो जाए कि स्वयं को भूल जाए और मैं क्या कर रहा ये भी भूल जाए।
केवल पुष्प ही देखता है, अनुभव करता है, तावता वो व्यक्ति समाप्त नहीं हुआ, उसकी जो दर्शन करने की प्रक्रिया है वो भी समाप्त नहीं हुई। लेकिन पुष्प के दर्शन में जो एकाग्रता है, तन्मयता है, डूबना है, वो ऐसा है कि उसके अनुभव में न तो शरीर है न कोई वस्तु है, मैं क्या कर रहा हूं ये भी नहीं है। उसी प्रकार से साधक अपने प्रियतम प्रभु के दर्शन में इतना तल्लीन हो जाता है कि इसको अन्य विषयों का ज्ञान ही नहीं रह जाता। इसलिए स्वयं की स्थिति रहते हुए भी, क्रिया रहते हुए भी अपने प्रियतम प्रभु का अनुभव करने में समाधि में भक्त अनुभव करता है प्रभु को, इसी को समाधि कहते हैं, इसी को निर्विकल्पक समाधि भी कहते हैं। भगवान कपिल माँ देवहूति से कहते हैं, मां अगर ये विषय कठिन लगे ना तो भक्ति मार्ग को अपनाना, क्योंकि भक्ति मार्ग भी बड़ा श्रेष्ठ मार्ग है। भगवान का कैसे दर्शन करना चाहिए भगवान कपिल देव जी ये भी बताते हैं कि संचिंतयेद् भगवतश्चरणारविंदम वज्रांकुशध्वज सरोरुहलाञ्छनाढ्यम उत्तुंग रक्त विलसन्नख चक्रवालम ज्योत्स्नाभिराहद महद्हृदयांधकारम। भगवान के दर्शन कैसे करना चाहिए ये भी भगवान कपिल देव जी स्वयं बताते हैं। कई बार हम लोग भगवान के दर्शन करने जाते हैं तो सीधे मुखारविंद का दर्शन करने लगते हैं, लेकिन भगवान के श्री चरणों का दर्शन पहले करना चाहिए कि संचिंतयेद् भगवतश्चरणारविंदम। और इसलिए भगवान भाष्यकार यो नित्यमच्युत पदाम्बुजयुग्मरुक्मा, लोग कहते हैं आपको भगवान का दर्शन हुआ, हमका बिल्कुल हुआ। भगवत चिंतन, भगवत स्वरूप रूप गुण के अतिरिक्त यदि विषय का चिंतन मन में ना हो तो यही तो भगवान का दर्शन है। और जब भगवान के दिव्य गुणों का वर्णन होता है, श्रवण होता है, तो भगवत अतिरिक्त मधुव्रतम नेक्षुरकम ही वीक्षते, फिर तो ऐसा रस प्राप्त होता है कि चित्त की वृत्ति में भगवत गुण, भगवत रूप, भगवत स्वरूप के अतिरिक्त कुछ आता ही नहीं। तो यही तो भगवान का साक्षात दर्शन है वो, यही भगवान का दिव्य अनुभव है, यही प्रत्यक्ष दर्शन है। तो भगवान के श्री चरणों का दर्शन करना चाहिए। सुंदर वज्र का चिन्ह है, कमल पुष्प का चिन्ह है, मत्स्य का चिन्ह है, ऊर्ध्वरेखा है। ऐसे सुंदर भगवान के दिव्य चरणारविंदों के चिन्हों का स्मरण करना चाहिए। कई लोग तो तिरुमला में जाते हैं तो सोना ही देखने लगते हैं, इतने कुंटल सोना कहां से आ गया? अरे सोना दर्शन करने गए कि भगवान का दर्शन हो? कई लोग जाते हैं बद्रीनाथ में, एक महीने रहते हैं, रोज दर्शन करते हैं, और पूछा जाए क्यों जी आप एक महीना रहे, भगवान बद्री विशाल बैठे हैं कि खड़े होकर दर्शन देते हैं, दो भुजाएं हैं कि चार भुजाएं हैं? तो अगला व्यक्ति कहता है दर्शन तो रोज करता था, लेकिन मुझे पता नहीं कि भगवान बैठे हैं कि खड़े हैं, भगवान के दो भुजा हैं कि चार भुजा हैं, पता ही नहीं। तो फिर आपके एक महीने तक दर्शन करने का लाभ क्या मिला हो? भगवान के चरणों, श्री चरणों का दर्शन, घुटने का दर्शन, जानू का दर्शन, कटी भाग का दर्शन, भगवान के नाभि से सारे जगत को प्रकट करने वाले रचयिता ब्रह्मा जी का जन्म हुआ है। हो, ऐसा अनुभव करना चाहिए। कई लोग सोचते हैं कि जगत के रचयिता ब्रह्मा जी हैं और जगत के संहारक शिव जी हैं, लेकिन श्रीमद् भागवत प्रमाण है। देवर्षि नारद जी ने जब पूछा तो ब्रह्मा जी स्वयं कहते हैं कि देखिए नारद जी, भगवान का आज्ञा मान करके मैं जगत की रचना करता हूं। सृजामि तन्नियुक्तोहम हरो हरति तद्वसः विश्वं पुरुषरूपेण परिपाति त्रिशक्तिधृक। भगवान की आज्ञा मान करके मैं ब्रह्मा जगत का सृजन करता हूं, श्रीमान रुद्रदेव जगत का संहार करते हैं। पालन का कार्य कठिन है, इसलिए पालन का कार्य भगवान श्री हरि स्वयं करते हैं। यानी जगत का सृजन संहार भगवान हम लोगों के द्वारा कराते हैं। तो अगर आप कोई सेवक के द्वारा कार्य कराओ तो प्रधानता तो आपकी है ना, और पालन का कार्य भगवान स्वयं करते हैं। इसलिए यमुनाचार्य स्वामी जी महाराज कहते हैं, कस्योदरे हर विरंचि मुख प्रपंचः। हे भगवान, प्रलय काल में सारा जगत, जगत का रचयिता ब्रह्मा, संहारक रुद्र, और सारा प्रपंच जगत ब्रह्मांड कहां जाता है, किसके उदर में रहता है? आपके ही उदर में तो रहता है। कहा श्री श्रिया, श्रिया पति कौन है? केवल आप ही तो हैं प्रभु।
जो श्रीपति है और जो जगत के सृजक पालक संहारक हैं, वही तो परब्रह्म आप हैं। आपके चरणों में बारंबार प्रणाम है, वंदन है। भगवान के नाभि का अनुभव करें और ये अनुभव करें कि जगत का रचयिता ब्रह्मा भी यहीं से प्रकट हुआ है। भगवान के वक्षस्थल का अनुभव करें। भृगु जी ने ऋषियों के मध्य में जब भी विवाद खड़ा हुआ कि मुक्ति कौन देता है, मुक्ति किस देव की आराधना से प्राप्त होती है, बड़ा विवाद हो गया। ऋषियों ने भृगु जी को नियुक्त किया, आप जाइए परीक्षा लेकर आइए। भृगु जी जब पहुंचे ब्रह्मा जी के पास तो अपने सृजन के कार्य में लगे थे, देखने को मौका नहीं मिला। भृगु जी ने अपनी डायरी में लिख लिया कि अत्र रजो गुणत्वात् मोक्षाभावः विद्यते। यहां रजो गुण अधिक है, मोक्ष का अभाव है भैया। और आगे बढ़े, शिव जी के सामने जाकर खड़े हो गए। शिव जी ने त्रिशूल उठाया, इतना उन्मत्त है, तुझे मर्यादा नहीं मालूम, प्रणाम भी नहीं किया, मारने को उठा लिया त्रिशूल को। भृगु जी ने अपनी डायरी में लिखा, अत्र तमो गुणत्वात् मोक्षाभावः विद्यते। यहां तमो गुण अधिक है इसलिए मोक्ष का अभाव है। सीधे वैकुंठ में पहुंचे, अंदर प्रवेश कर गए। भगवान श्रीपति श्रीमन्नारायण प्रभु के हृदय पर चरण से पाद प्रहार किया। अकारण करुणा वरुणालय भक्त वांछा कल्पतरु सर्व समर्थ परम सात्विक प्रभु श्री हरि ने चरण पकड़ लिया भृगु जी के, सहलाने लगे, आपके चरण में दर्द तो नहीं हुआ, पीड़ा तो नहीं हुई? मेरा हृदय बड़ा कठोर है, आपका चरण बड़ा कोमल है। यद्यपि लक्ष्मी जी रुष्ट हो गई, ये विप्र बिना बताए आ गया, पाद प्रहार किया, विप्र को साप देती हूं कि कभी मैं विप्र के पास नहीं रहूंगी। लक्ष्मी जी की कृपा इसलिए विप्र जनों पर कम रहती है। और भगवान श्री हरि को भी छोड़कर चली गई समुद्र में, पिता के घर चली गई। समुद्र मंथन कर करके अमृत प्राप्त करना वो लक्ष्य नहीं है देवताओं के लिए, बल्कि भगवान का लक्ष्य था कि समुद्र मंथन करा करके लक्ष्मी जी को प्राप्त करना। तो आप कहोगे स्वार्थ था भगवान का? नहीं, जैसे समुद्र मंथन करके लक्ष्मी जी को प्रभु प्राप्त करते हैं, लक्ष्मी माने एक जीव, श्री रामावतार में प्रभु राम जानकी जी के लिए इतना इतना रुदन करते हैं, इतना रुदन करते हैं कि पढ़े लिखे लोगों को तो जल्दी बुद्धि में बैठती ही नहीं ये बात। कई बार लोग प्रश्न करते हैं, हम भी तो पत्नी के वियोग में इतना नहीं रोते जितना राम जी रोए। हाँ, राम जी के चरित्रों में बार बार संशय लोगों को होता है। एक तो जानकी जी के परित्याग की चर्चा भी लोग समझ नहीं पाते, बाली बध के प्रसंग को नहीं समझ पाते, बार बार आक्षेप करते हैं। और जो लोग पढ़े लिखे हैं अच्छे, माने आई ए एस हैं, I P S हैं या जज हैं, ऐसे लोगों के मन में तो और समाधान नहीं हो पाता। लेकिन वज्रादपि कठोराणि मृदूनि कुसुमादपि लोकोत्तराणां चेतांसि को वा ज्ञातुमर्हति। महापुरुषों का ये लक्षण है, कोमल होंगे तो पुष्प से भी ज्यादा कोमल, और कठोरता में कठोर होंगे तो वज्र से भी ज्यादा कठोर होंगे। खैर, इन तीनों विषयों का हम जरूर विवरण करेंगे, चिंतन करेंगे, लेकिन अभी प्रसंग में आपको बता रहे थे, भृगु जी ने अपनी डायरी में लिख लिया कि अत्र सत्वगुणत्वात् मोक्षः विद्यते। मोक्ष अगर चाहिए तो यहीं प्राप्त होगा, क्योंकि यहां परम सत्व है। मोक्षमिच्छेत् जनार्दनात्, मोक्ष तो केवल प्रभु के सन्निधि में मिलता है। और सुखदेव जी महाराज ने तो इतनी बड़ी विशेषता बताई कि अगर भक्त भगवान की अनन्य भक्ति से पूजा आराधना करता है तो केवल भगवान की ही नहीं, तैंतीस करोड़ देवताओं की भी पूजा हो जाती है, चराचर स्थावर जंगम की पूजा हो जाती है। और दृष्टांत कितना सुंदर देते हैं कि यथा तरोर्मूल निषेचनेन तृप्यन्ति तत्स्कंध भुजोपशाखा प्राणोपहाराच्च यथेन्द्रियाणां तथैव सर्वार्हणमच्युतेजया। जैसे वृक्ष को हरा भरा रखना है तो वृक्ष के डाल में पानी देते हैं तो पत्तों को, टहनी को, फल को, सबको जल मिल जाता है। वैसे सभी के मूल प्रभु को यदि हम आराधन कर ले, पूजन कर ले उनका, तो सबका पूजन हो जाता है। कि प्राणोपहाराच यथेन्द्रियाणाम, प्राणों को आहुति दो, भोजन दो तो पूरे शरीर को शक्ति मिलती है। वैसे एक प्रभु की आराधना कर लो तो चराचर जगत की आराधना हो जाती है।
इसलिए अकामः सर्वकामो वा मोक्ष काम उदारधीः तीव्रेण भक्ति योगेन यजेता पुरुषं परम। श्रीमद् भागवत में सुखदेव जी महाराज का उद्घोष है, एक विनम्र प्रार्थना है कि अगर कोई व्यक्ति निष्काम भाव से आराधना करे तो प्रभु के अतिरिक्त अन्य किसी की आराधना ना करे। निष्काम भाव से आराधना प्रभु की करो तभी तुम्हारा कल्याण है। अथवा मन में अनेक प्रकार की कामना है ना, तो विभिन्न कामनाओं की भावना से अगर आराधना करनी है तो भी प्रभु की करो। गीता में भगवान ने बहुत विश्लेषण किया है कि जो भी लोग देवी देवतांतर की पूजा करते हैं उनसे सिद्धियां प्राप्त करते हैं, उन देवताओं को शक्ति देने वाला मैं हूं, और वो भक्त उन देवी देवताओं की पूजा करते हैं तो परंपरा मेरी ही पूजा होती है। लेकिन एक बात प्रभु ने कहा, यजन्त्य विधि पूर्वकम, वो विधि पूर्वक मेरी आराधना नहीं है, साक्षात मेरा पुत्र जीव, मेरा अंश जीव, और मुझे छोड़कर परंपरा पूजन करने आए तो मुझे उतना प्रिय नहीं लगता है। कोई पुत्र आपका किसी को, पड़ोसी को लेकर आए कि चलो पिता से मेरी बात करा दो, परिचय करा दो, कैसा लगेगा आपको? बड़ा बुरा लगेगा ना। भगवान कहते हैं ममैवांशो जीवलोके जीवभूत सनातनः, मेरा अंश जीव है, हम सब परमात्मा के अंश हैं, पुत्र हैं, और हम प्रभु को छोड़कर अन्य की उपासना करें तो भगवान को कदापि प्रिय नहीं लगता। अकामः सर्वकामो वा, जो भी कामना आपके मन में हो उस कामना से भी भगवान की ही पूजा आराधना करना। और तीसरी बात बताई, मोक्ष काम उदारधि, उदाराधि यस्य सा उदारधि, उदारा सर्व एवैते। उदार भगवान कहते हैं ना गीता में भी, सभी भक्त bhajan करते हैं, लेकिन उदार भक्त वो हैं जो मुझे सर्वस्व मानकर मेरे शरणागत होकर मेरी आराधना करते हैं। उदारा सर्वे वैते ज्ञानी त्वात्मैव मे मतम, ज्ञानी मेरी आत्मा है। अस्तु चतुर्विधा भजन्ते माम ये जना सुकृतिनोऽर्जुन, आर्तो जिज्ञासुरर्थार्थी ज्ञानी चा भरतर्षभ।
भगवान कहते हैं चतुर्विधा भजन्ते मां। तो भजनते माने भजन करते हैं, यानी भक्ति करते हैं। तो भक्ति करने वाले चारों आ गए, आर्त हो, जिज्ञासु हो, अर्थार्थी हो और भक्त भी और ज्ञानी भी। तो इसीलिए भगवान भाष्यकार ने और आचार्यों ने समस्त कर्मों को भगवान की प्रसन्नता पर समर्पित करते हैं कि जिस कर्म से भगवान प्रसन्न हो जाएं वही सत्कर्म है, वही शुभ कर्म है, वही पुण्य है। यत् तत्प्रियम तदिह पुण्यम अपुण्यमन्यत। जो भगवान को प्रिय है वही पुण्य है, और जो भगवान को प्रिय नहीं है वही क्या है, अपुण्य है। तो इसलिए भगवान का दर्शन करें तो अनुभव करें कि भगवान के हृदय में श्रीवत्स चिन्ह है, कौस्तुभ मणि प्रभु धारण किए हुए हैं। और देखिए हमारे मध्य में अनंत श्री भूषित रसिक पीठाधीश्वर श्री जन्मेजय शरण जी महाराज पधारे हुए हैं। आपका बहुत बहुत अभिनंदन है। आपके पूर्व देखिए रामचरितमानस के महाराज जी पधारे हुए हैं और आपके पूर्व अनंत श्री भूषित उत्तर तोताद्रि पीठाधीश्वर पूज्य श्री अनंताचार्य स्वामी जी महाराज पधारे हुए हैं। आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। हमारे बड़े स्नेही और बड़े भगवत भजनानंदी श्री पूज्य श्री रामलोचन जी महाराज पधारे हुए हैं। आपका भी बहुत बहुत बड़ा अभिनंदन है, स्वागत है। मेरे तो आधार सीताराम के चरणारविंद,
मेरे तो आधार सीताराम के चरणारविंद।
मेरे तो आधार लक्ष्मीनाथ के चरणारविंद,
मेरे तो आधार लक्ष्मीनाथ के चरणारविंद।
मेरे तो आधार राधा माधव के चरणारविंद,
मेरे तो आधार राधा माधव के चरणारविंद।
राधा के चरणारविंद माधव के चरणारविंद,
राधा के चरणारविंद माधव के चरणारविंद।
सीता के चरणारविंद, राघव के चरणारविंद,
सीता के चरणारविंद, राघव के चरणारविंद,
मेरे तो आधार सीता राम के चरणारविंद,
मेरे तो आधार सीता राम के चरणारविंद,
मेरे तो आधार राधा माधव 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 के चरणारविंद।
बोलिए भक्त और भगवान की, संत समाज की जय जय श्री राधे।
जय। जय।
भगवान का चिंतन मनन ध्यान दर्शन उपासन पूजन करने वाले महापुरुष जहां पधारते हैं वह स्थान तीर्थ बन जाता है। और यहाँ देखिए एक साथ महापुरुषों का हमें दर्शन लाभ प्राप्त हो रहा है। चर्चा आपको बता रहे थे भगवान के दर्शन कैसा कर कैसे करना चाहिए। भगवान कपिल देव जी मां देवहूति के माध्यम से संपूर्ण जगत को बताते हैं कि संचिंतयेद् भगवतश्चरणारविंदम वज्रांकुशध्वज सरोरुहलाञ्छनाढ्यम उत्तुंग रक्त विलसन्नख चक्रवालम ज्योत्स्नाभिराहद महद्हृदयांधकारम। भगवान के सुंदर कौस्तुभ मणि का दर्शन करना चाहिए। सुंदर शंख के समान कौस्तुभ कंठ का दर्शन करना चाहिए। और देखिए हमारे मध्य में अनंत श्री भूषित हमारे बड़े प्रियतम Swami जी महाराज, रंगवाटिका के Swami जी महाराज अनंत श्री भूषित पूज्य श्री रामदास जी महाराज पधारे हुए। आपका बहुत बहुत अभिनंदन है, स्वागत है। आप यहाँ से अलवर भी पधारे हुए थे भगवान वेंकटेश की प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव में। रंग महल जहाँ गैया परिक्रमा लगाती है ना भगवान का रंग महल, भगवान श्री रंगनाथ और रंग दोनों का बड़ा दिव्य संबंध है। तो रंग महल के पूज्य Swami जी महाराज भी पधारे हुए हैं। बोलिए सच्चिदानंद भगवान की संत भगवान की।
जय। जय।
तो भगवान का कंठ कैसा है? बोले शंख की तरह अत्यंत सुंदर है, रमणीय है। ठोड़ी का दर्शन, अधरोष्ठ का दर्शन, नासिका का और फिर नेत्रों का, फिर ललाट का दर्शन करना चाहिए। भगवान कपिल देव ने मां देवहूति को उस प्रश्न का उत्तर दिया जिसमें मैया ने पूछा कि महापुरुषों ने जो ये बात कही है, मानव शरीर दुर्लभ है, क्या ये बात सच है क्या? बड़े भाग्य मानुष तन पावा, सुर दुर्लभ सदग्रंथ ही गावा। ये जो महापुरुष कहते हैं मानव जीवन दुर्लभ है, क्या ये बात सच है क्या? भगवान कपिल ने कहा, मां ये बिल्कुल बात सच है, मानव शरीर बहुत दुर्लभ है। मानव शरीर कैसे प्राप्त होता है, कैसी रचना होती है, भगवान कपिल ने बड़े सुंदर ढंग से भागवत में बताया, बड़े विस्तार से, कि जब जीव स्वर्ग, वैकुंठ, वैकुंठ को तो छोड़ दो क्योंकि वैकुंठ से जो जीव आते हैं मुक्त जीव लौटकर वो भगवान के संकल्प से आते हैं। बाकी जितने स्वर्ग से या नरक से या मृत्युलोक से पुनः मनुष्य जन्म लेकर के इस संसार में आते हैं, वो पहले जल में मिलते हैं, मेघ में, और फिर वह जीव, वह चेतन जल में मिलकर के वृष्टि होकर अगर जल में गिर गया, नदी सरोवर समुद्र में, तो जल जीव बन जाता है। अगर वह चेतन अन्न में यानी गेहूं में, चना में, चावल में आकर गिरता है और फिर योगानुयोग उस अन्न को माता पिता खाते हैं, फिर उस अन्न से रस बनता है, रक्त बनता है, मांस बनता है, मज्जा बनता, अस्थि बनती है, फिर धातुओं का निर्माण होता है। फिर मां के उदर में आकर उस जीव को पंद्रह दिन के अंदर का जो शरीर मिलता है उसको कलल कहते हैं। दूसरे महीने में सिर, हाथ, पैर, शरीर के अवयव भी बन जाते हैं और तीसरे महीने में नारी पुरुष का चिन्ह प्रकट हो जाता है। पांचवें महीने में मां जो देखती, सुनती, विचारती, चिंतन करती, वो सारा संस्कार गर्भस्थ शिशु पर पड़ता है। मां अगर कड़वा भोजन करे तो कष्ट होता है। मां जो चाहे सो अपने गर्भस्थ बालक को गर्भावस्था में ही संस्कार दे सकती है। मां अगर सत्पुरुषों की, भक्त पुरुषों की गाथा कथा सुनती है तो पुत्र भक्त बनता है। शूरवीरों की गाथा सुनती है तो उसका पुत्र देशभक्त वीर सूर योद्धा बनता है। सारे संस्कार मां के चिंतन के गर्भस्थ शिशु पर पांचवें महीने से पड़ने लगते हैं। मां के गर्भ में, हम सबकी कथा बता रहे हैं भगवान कपिल की, हम सब मां के गर्भ में कैसे थे, क्या सोच रहे थे।
मां के गर्भ में प्यास भी लगती, भूख भी लगती है, लेकिन अन्न जल मिलता नहीं। सब मां के गर्भ में पड़े हुए रहते हैं, लेकिन जल या प्यास लगने पर भी मांग सकते नहीं, अन्न याचना कर नहीं सकते। कीड़े काटते हैं, बड़ी पीड़ा होती है। सुखदेव जी महाराज कहते हैं, सेते बिण मूत्रयोर गरते जंतुर देह संभवे। मल मूत्र के गड्ढे में किसी को डुबो दिया जाए, ऐसी पीड़ा मां के गर्भ में होती है। तभी तो संत और शास्त्र कहते हैं, ऐसा सत्कर्म करो कि गर्भ में फिर ना आना पड़े। और इससे भी ज्यादा कष्ट तो तब होता है जब जन्म लेना पड़ता है। जन्मत मरत दुसह दुख होई। मृत्यु के समय इतना दुख होता है कि कोई धरती में फिर बताने को नहीं आता, चला जाता है। इतना मरते समय कष्ट होता है। और जन्म लेते समय माताओं को अनुभव होगा जितना कष्ट होता है, मां से भी अधिक जन्म लेने वाले को कष्ट होता है। इसलिए तुलसीदास जी महाराज कहते हैं, जन्म लेते मरते समय दुस्साह सहन भी नहीं कर सकते, इतना कष्ट। क्योंकि जन्म लेते समय बुद्धि का विकास नहीं, इसलिए कोई बता नहीं पाता कि इतना दर्द हुआ। और मरते समय इतनी पीड़ा होती है कि कोई लौट कर आता नहीं, चला जाता है। लेकिन दो प्रकार का लाभ रहता है। एक तो मां के गर्भ में पूर्व जन्म के सैकड़ों जन्म की स्मृति बनी रहती है कि मैं क्या था, क्या क्या कर्म किया। और दूसरा भगवान का दर्शन मिलता रहता है। ये जीव पहले तो कहता है, प्रभु मुझे बाहर मत मत निकालो, नहीं तो ये सब भूल जाऊंगा, आपका दर्शन दूर हो जाएगा। और फिर जब याद आती है कि संसार में जाऊंगा फिर भटक जाऊंगा, माया के चक्कर में पड़ जाऊंगा, तो फिर भगवान से कहता है कि बाहर मुझे मत निकालिए। द्वंद्व में पड़ा रहता है जीव। लेकिन जो जगत की एक प्रक्रिया है वो प्रक्रिया एक तरह ही चलती है। तो ये जीव क्या प्रार्थना करता है भगवान से? हम सब ने प्रार्थना की है कि सोहम बसन्नपि विभो बहु दुख वासम गर्भान्न निर्जिगमिसे वहिरंधकूपे यत्रोपयातमुपसर्पति देव माया मिथ्या मतिर्यदनुसंसृति चक्रमे तत्।
सब कुछ भूल जाऊंगा, भटक जाऊंगा, माया के जंजाल में फंस जाऊंगा, मुझे गर्भ से बाहर मत निकालिए। लेकिन प्रक्रिया का विलक्षण जगत का एक स्वरूप है, मां के अंदर से निकल करके जीव बाहर आता है और बाहर आते ही कहाँ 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 बोलता है, मेरा वो ज्ञान कहाँ गया, प्रभु का दर्शन हो रहा था वो कहाँ लुप्त हो गया। और फिर ऐसा भटकता है, भूमि परत भा ढाबर पानी, जिमि जी वही माया लिप ठानी। अगर कहो भगवत bhajan कर लो, सेवा किंकरी कर लो, katha सुन श्रवण कर लो, तो ये जीव क्या कहता है, कल करेंगे, लेकिन कल कभी नहीं आता है। तो माँ के गर्भ में हम सब ने प्रभु को वचन दिया है कि हम जब भी जन्म लेंगे तो आपकी खूब भक्ति करेंगे, लेकिन जन्म लेने के बाद भगवान को जीव भूल जाता है। तो इसलिए भगवान के bhajan स्मरण पूजन दर्शन के लिए कभी आलस्य प्रमाद नहीं करना चाहिए। गर्भ वाले वादे को तुम जो भूल जाओगे, गर्भ वाले
गर्भ वाले वादे को तुम जो भूल जाओगे, गर्भ वाले वादे को तुम जो भूल जाओगे, गर्भ
गर्भ वाले वादे को तुम जो भूल जाओगे,
उस प्रभु के आगे तुम, उस प्रभु के आगे तुम कैसे मुंह दिखाओगे। उस प्रभु के आगे
तुम कैसे मुंह दिखाओगे।
कल की कल्पना क्या है, कल को कल न पावोगे। कल की कल्पना क्या
है, कल को कल न पाओगे।
ये महल अटारी तो सिर्फ
एक धोखा है,
ये महल अटारी तो सिर्फ एक धोखा है, ये महल अटारी
तो सिर्फ एक धोखा है,
ये महल अटारी तो सिर्फ एक धोखा है। कुछ न लेके आए हो, कुछ न लेके आए हो, और कुछ न लेके जाओगे,
कुछ न लेके आए हो, कुछ न लेके जाओगे।
कल की कल्पना क्या है, कल को कल न पावोगे।
कल की कल्पना क्या है, कल को कल न पाओगे।
छल कपट की दुनिया में कैसे दिन बिताओगे।
छल कपट की दुनिया में कैसे दिन बिताओगे।
बोलिए सच्चिदानंद भगवान की, संत समाज की और देखिए हमारे मध्य में श्री वैष्णव कुलभूषण संत महापुरुषों के परम आदर्श और हमारे Ayodhya के ही नहीं भारतीय संस्कृति के, भारतीय संस्कारों के और हमारे सनातन धर्म के महान गौरव संरक्षक अनंत श्री विभूषित परम पूज्य श्री मणि रामदास छावनी के पूज्य महंत श्री नृत्य गोपाल दास जी महाराज पधारे हुए हैं।
जय। जय।
आपका बहुत बहुत वंदन है, अभिनंदन है, स्वागत है। आप अस्वस्थ होते हुए भी थोड़ा घुटनों में दर्द रहता है, फिर भी महाराज जी को जैसे निवेदन किया गया, महाराज जी ने कहा ये तो अपना आश्रम है, अपने को आना ही है, आपके आने से हम लोगों को बड़ा बल मिलता है। तो महाराज जी के दर्शन हम लोग कर रहे हैं। बात आपको बता रहे थे, भगवान कपिल देव जी महाराज ने हम सब माँ के गर्भ में कैसे आते हैं और किस प्रकार से भगवान की प्रार्थना करते हैं। हमें बाहर आप निकालेंगे तो माया जाल में भटक जाएंगे। सामान्य जीव कहता है कल bhajan करेंगे, परसों करेंगे, लेकिन कल को कोई देखा नहीं है। कल करे सो आज, आज करे सो अब, ऐसा संकल्प लेना चाहिए। और जब भगवत अनुभव दर्शन प्राप्त हो जाए तो श्री भ्रमर गीत में राधा रानी ने कहा है कि फिर उसका जीवन ऐसे ही पूज्य संतों की तरह हो जाता है। यदनुचरित लीलां कर्णपीयो सविप्रुट सकृददन विधूता द्वंद्व धर्मा विनष्टाः सपदि गृह कुटुंबं दीनमुत्सृज्य दीनाः बहवैव विहंगा भिक्षुचर्यां चरन्ति। यदनुचरित लीला। एक बार भगवान के रूप, सौंदर्य, गुण, स्वभाव, स्वरूप का यदि अनुभव हो जाए तो उनका जीवन कैसे हो जाता है? संतों की तरह हो जाता है।
संतों का जीवन कैसा होता है? हमें चिंता नहीं अपनी, उन्हें चिंता हमारी है।
हमें चिंता नहीं अपनी, उन्हें चिंता हमारी है।
हमें चिंता नहीं अपनी, प्रभु चिंता हमारी है।
हमें चिंता नहीं अपनी, प्रभु चिंता हमारी है।
हमारे अंग के रक्षक सुदर्शन चक्रधारी है।
हमारे अंग के रक्षक सुदर्शन चक्रधारी है।
भगवत रूप स्वरूप गुण का अनुभव जो महापुरुष कर लेते हैं उनके द्वंद्व धर्मा विनष्टाः, सारे द्वंद्व धर्म नष्ट हो जाते हैं। कौन द्वंद्व धर्म? ठंडी गर्मी, लाभ हानि, मान सम्मान, जीवन मरण, सारा द्वंद्व समाप्त हो जाता है। और फिर क्या होता है? सपदि गृह कुटुंबम दीनमुत्सृज्य दीनाः। बहुत जल्दी विलंब नहीं लगता, अपने घर द्वार परिवार कुटुंब को छोड़ करके, कौपीन धारण करके, चीर वलकल धारण करके भगवत bhajan करने के लिए निकल पड़ते हैं। तो आप कहोगे महाराज हमें तो प्रपंच कम है, संतों को बहुत ज्यादा है। हम कई बार इसका विश्लेषण किए हैं कि देखो आप लोग जो प्रपंच में रहते हो वो प्रपंच स्वार्थ बस होता है, स्वाभिमान बस होता है, देहाभिमान बस होता है। लेकिन संतों का जो कार्य रहता है, चाहे वो संतों की सेवा हो, चाहे ब्राह्मणों की सेवा हो, चाहे गौ की सेवा हो, जितना बड़ा प्रपंच हो, लेकिन वह प्रपंच संतों का स्वार्थ बस नहीं होता, बल्कि परमार्थ के लिए होता है, निस्वार्थ भाव से होता है। इसलिए बंधनकारी नहीं होता है, बल्कि भगवत प्राप्तकारी बन जाता है। द्वंद्व धर्मा विनष्टाः सपदि गृह कुटुंबम दीनमुत्सृज्य दीनाः बहवैव विहंगा भिक्षुचर्यां चरन्ति। पक्षियों जैसा जीवन हो जाता है। और भगवान यही तो देखते हैं, भगवान और कुछ नहीं दे, देखते। व्याधस्याचरणम ध्रुवस्य च वयो विद्या गजेन्द्रस्य का का जातिर्विदुरस्य यादव पतेरुग्रस्य किं पौरुषम कुब्जाया किम तत्र रूपमधिकम किम तत्सुधाम्नो धनम भक्त्या तुष्यति केवलम परमया भक्ति प्रियो माधवः।
भगवान को केवल भक्ति प्रिय है। भगवान जाति भी नहीं देखते, पंथ नहीं देखते, संप्रदाय नहीं देखते, अवस्था नहीं देखते, रूप नहीं देखते, धन नहीं देखते। भगवान तो केवल भक्ति प्रियो माधवा, केवल भक्ति देखते हैं। बोले भक्ति क्या है? बोले प्रीति पूर्वक मनुध्यानम भक्तिरित्यभिधीयते। प्रेम पूर्वक जो भी कार्य भगवत कार्य करो वो भक्ति है। तो संत जन जो कार्य करते हैं, भगवत कैंकर्य सेवा करते हैं, प्रसन्नता से करते हैं। हम ठाकुर जी की सेवा कर रहे हैं, ठाकुर जी का भोग लग रहा है, इसलिए सारे कैंकर्य सारे कर्म संतों के भक्ति परक हो जाते हैं। कि भक्ति भक्त भगवंत Guru चतुर नाम बपुरेक, इनके पत बंधन किए नासत विघ्न अनेक। अवस्था भगवान नहीं देखते। देखो ध्रुव जी कितनी अल्प अवस्था में भगवान को प्राप्त कर लिए। और एक बात बता दें, दुनिया में अधिकतर लोग जब ठोकर खाते हैं तब भगवान की शरण में आते हैं, लेकिन सत्पुरुष जो होते हैं वो जन्म से ही भगवान के शरण में पहुंच जाते हैं और वही उच्च कोटि के संत होते हैं। वो लोग भाग्यशाली हैं जो जगत का बिना ठोकर खाए भगवान की शरण में आते हैं। विभीषण जी बड़े परम भक्त थे, लेकिन प्रभु की शरण में आए, बोले सब कुछ मेरा छुट गया है, सब कुछ चला गया, अब आपकी शरण में आया हूं, आपके अधीन है प्रभु। ध्रुव जी को भी ऐसे ही ठोकर लगी हो। मां सुनीति और सुरुचि, देखो दोनों का नाम नाम से ही पता चल जाता है। जो अपनी रुचि के अनुसार काम करे उसका नाम सुरुचि, और जो मति परंपरा कुल के अनुरूप कार्य करे, मर्यादा के अनुरूप कार्य करे, उसका नाम सुनीति है। मर्यादा के अनुरूप रहेंगे तो ध्रुव नाम का पुत्र होगा ही। सुरुचि के उत्तम पुत्र हुआ। ध्रुव जी बचपन से, जन्म से ही भगवान में अद्भुत प्रीति रखते थे। माँ को प्रणाम करते पूछते, माँ पिता श्री कहाँ हैं, उनको प्रणाम करना है। हमारी ये राम जी की पद्धति है, संस्कार है, आज ये भूलते जा रहे हैं लोग। इसलिए राम जी हमारे क्या करते प्रातः काल उठकर, प्रातः काल उठी कै रघुनाथा,
प्रात काल उठे के रघुनाथा, प्रात काल उठ के रघुनाथा,
प्रात काल उठी
के रघुनाथा, मातो पिता Guru नाव ही माथा,
मात पिता Guru ना वही माता।
ये है हमारी भारतीय संस्कृति का आदर्श हो। प्रातःकाल उठ करके माता पिता गुरुजनों को वंदन करना। हमारे वेद भगवान कहते मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, आचार्य देवो भव, अतिथि देवो भव। विश्व की किसी संस्कृति में ऐसे वाक्य नहीं मिलेंगे। मां को प्रणाम करते, पिता श्री को प्रणाम करना है पूछते, मां बोलती सुनीति, जानती है महल से मुझे निकाल दिया गया, ध्रुव को भेजूंगी, महाराज उत्तानपाद तिरस्कार करेंगे, बालक के मन में बड़ा दुख होगा, बेटा तू बड़ा होगा तो समझ जाएगा। पांच वर्ष के लगभग ध्रुव जी हुए तो एक सेवक से पूछा, सेवक ने बताया ये महल है, वहां तुम्हारे पिताजी रहते हैं, देश के राजा हैं, तुम राजपुत्र हो। मां सुनीति को बिना बताए ध्रुव जी महल के अंदर चले गए। सिंहासन पर विराजमान पिताश्री को देख करके हाथ बढ़ाया गोद में बैठने के लिए। ध्रुव जैसे सात्विक सरल बालक पुत्र को देखकर राजा के मन में आया, मैं भी गोद में पुत्र को लेकर लाड़ प्यार कर लूं, क्योंकि दूसरी तरफ सुरुचि के पुत्र उत्तम को बैठाकर लाड़ प्यार कर रहे थे। ध्रुव के मन में तो डर नहीं है, लेकिन राजा के मन में डर है कहीं से सुरुचि आकर देख ना ले। और योगानुयोग सुरुचि वहां आ गई, दृश्य को देखा, क्रुद्ध हो गई, राजा को डांटने लगी, ऐसा ही करना था तो मेरे साथ विवाह क्यों किया? खबरदार, यदि इस बालक को आज से आप महल के अंदर आने दिए तो ठीक नहीं होगा। भय के कारण राजा का हाथ पीछे आ गया, ध्रुव जी का हाथ सामने बढ़ा रहा। सुरुचि की इतनी मानवता गिर गई कि बालक ध्रुव के हाथ को पकड़कर अपने बराबर उठा लिया और जमीन में दूर फेंका। तेरी मां अभागिनी है, तू भी अभागिनी मां से जन्म पाया तो अभागा ही है। तुझे पिता की गोद में बैठना है तो मैं उपाय बताती हूं। तपसाराध्य पुरुषम तस्यैवानुग्रहेण मे गर्भे त्वं साधयात्मानं यदीच्छसि नृपासनम। तुझे पिता की गोद में बैठना है ध्रुव, तो तू तपस्या कर, भगवान श्री हरि प्रसन्न हो, वरदान मांगना, मेरी कोख से तेरा जन्म होगा, तू भाग्यशाली बनेगा, तभी पिता की गोद में बैठने का अधिकार प्राप्त होगा।
बेचारे ध्रुव अधीर हो गए, रोने लगे। रोते अधीर होकर अपनी मां सुनीति के पास आए। सुनीति मां ने अपने अंक में ले लिया, अपने आंचल से आंसू पोंछने लगी। मां सुनीति के आंचल भीग गए, लेकिन ध्रुव जी के आंसू बंद नहीं हुए। बेटा, सुरुचि ने सही कहा है, मैं अभागिनी हूं, क्योंकि मुझे तो राजमहल में रहने को भी नहीं मिलता, पति के पास नजदीक रहने को नहीं मिलता। हे बेटा, तू भी मेरे कारण अभागा है, पिता की गोद में बैठने नहीं पाया। लेकिन एक बात बताऊं, इस समय तेरे दुख को दूर करने वाला दुनिया में कोई नहीं है बेटा। दुनिया में कई बार व्यक्ति के सामने विपत्ति ऐसी भी आती है, शरीर से असाध्य रोग हो जाए, सारा धन धान्य नष्ट हो जाए, घर मकान बिक जाए, स्वजन बंधुजन भी छोड़ दें, भूखा प्यासा वो रोगी व्यक्ति किसी द्वार में पहुंचकर अन्न की याचना करे तो लोग दरवाजा बंद कर लें और उसका अपमान करके तिरस्कार करके भगा दें। ऐसे संसार में दीनहीन अकिंचन दुखी व्यक्ति को भी यदि कोई अपनाता है तो दीन बंधु कृपा सिंधु प्रभु अपनाते हैं। बेटा तू भी उन्हीं की शरण में जा। कि आराधया धोक्षज पाद पद्मम यदि इच्छसे ध्यासनमुत्तमो यथा नान्यं ततः पद्म पलासलोचनात् दुःखच्छिदं ते मृगयामि कंचन। तेरे दुख को वही सर्वेश्वर प्रभु दूर करेंगे, जा बेटा उन्हीं की शरण में जा। देख तेरे पूर्वज भगवान के चरणों की सेवा करके संसार के वैभव सुख को भोगा और आज भगवान के चरणों की सेवा के प्रभाव से स्वर्गलोक में सुख पा रहे हैं। मां को प्रथम Guru इसलिए बताया है, प्रथम देव इसीलिए बताया है कि मां चाहे तो अपने पुत्र को वैकुंठ का रास्ता पकड़ा दे, मां चाहे स्वर्ग का रास्ता पकड़ा दे, मां चाहे तो सूरवीर भक्त बना दे। मां के ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। प्रभु राम प्रातःकाल उठकर माता पिता गुरुजनों को प्रणाम करते हैं। प्रणाम करने की पद्धति नष्ट हो गई। पाश्चात्य सभ्यता की प्रणाम पद्धति लोग अपनाते हैं। पहले दंडवत प्रणाम होता था, हाथ जोड़कर भी प्रणाम ठीक था, अंजलि परमा मुद्रा क्षिप्रम देव प्रसादिनी, लेकिन वो भी दूर हो गया। फिर हाथ मिलाते थे, फिर राम राम कहते थे तो भी ठीक था। और आजकल ऐसे प्रणाम करते हैं, हो ऐसे प्रणाम का मतलब तो हमें ही समझते हैं, जिस गांव में गए लोग ऐसा प्रणाम करते हैं, महाराज जी आप भूल कर हमारे गांव में आ गए, लेकिन अब कभी मत आना हमारे गांव में। यही तो मत तात्पर्य है ना। इन चौपाइयों को लिखना चाहिए अपने घर के सामने। प्रातः काल उठ गई रघुनाथा, मात पिता गुरु ना वही माता। क्यों महाराज जी, यही तो है ना। ऐसा करने का मतलब आ तो गए भूल से, अब कभी मत आना। हाँ? और हाथ जोड़कर प्रणाम करके दंडवत करके फिर महाराज जी पधारना, फिर कृपा करना, तो एक उसके भाव पता चलते हैं। ध्रुव जी महाराज मां की आज्ञा स्वीकार कर रात्रि में सोती हुई मां को छोड़ करके वन की ओर चल पड़े। घनघोर रात्रि है, घनघोर जंगल है, लेकिन प्रभु चरण शरण में चलने के बाद भय नहीं रह जाता। ध्रुव जी चलते चलते जंगल में आगे पहुंचे। प्रातः काल हुआ, देवर्षि नारद जी का दर्शन हुआ, बड़े प्रसन्न हुए ध्रुव जी। तीरथ नहा एक फल, संत मिले फल चार, सदगुरु मिले अनेक फल, कबीरा कहे विचार। बोलिए सदगुरुदेव भगवान की।
जय।
सदगुरु की कृपा सर्वोपरि कृपा मानी गई। आज प्रातःकाल आपके दर्शन हुए देवर्षि नारद, अब तो मेरा दिन ही नहीं जीवन ही मंगलमय हो जाएगा। देवर्षि नारद ने कहा, बेटा भी तुम बहुत छोटे हो, तुम्हारी सौतेली माँ ने कुछ कह दिया, इतना बुरा मान गए कि घर छोड़कर वन में चल दिए। लौट जाओ, माँ तुम्हें बहुत स्नेह करेगी, पिताजी गोद में बैठाएंगे, चलो मैं समझौता करा देता हूं। देवर्षि नारद से श्री ध्रुव जी महाराज कहते हैं, मैंने सुना था कि संसार में भटके जीव को आप पकड़ करके भगवान के चरण शरण में पहुंचाते हो, और मैं भगवान की शरण में जा रहा तो आप मुझे संसार की ओर ढकेल रहे हो, मैं लौटने वाला नहीं। आप तो कृपा करके मुझे बताइए कि पदम त्रिभुवनोत्कृष्टम जिगीसोहो साधुवर्त में ब्रूहि अस्मत् पितृभिर्ब्रह्मन् अन्यैरप्यनधिष्ठितम्। ध्रुव जी का दृढ़ संकल्प सुनिए, कितना सुंदर संकल्प। आज तक मेरे परिवार का, समाज का, देश का, धरती का कोई भी साधक जिस ऊंचे पद पर नहीं पहुंचा, उस ऊंचे पद में मुझे जाना है। मुझे भगवान का दर्शन कैसे प्राप्त होगा, वो भी कृपा करके मुझे मार्गदर्शन करें।
देवर्षि नारद ने बड़ी प्रशंसा की और बोले, बेटा मैं तो तेरी परीक्षा ले रहा था, ठोक बजा कर देख लिया, तूने जो निर्णय किया है वो बहुत सुंदर निर्णय किया है, क्योंकि धर्मार्थ काम मोक्षाख्यम यायिच्छ्रेयमात्मनः एकमेव हरेस्तत्र कारणम पाद सेवनम। धर्म की अभिवृद्धि करनी है, अर्थ की प्राप्ति करनी है, और भी कोई कामनाओं को पूर्ण करना है या मोक्ष की प्राप्ति करनी है, तो एक ही उपाय है, भगवान श्री हरि के चरणों का आलम्बन ले लो, सब कुछ मिल जाएगा। तुमने सही निर्णय किया है। चारों पुरुषार्थ प्रभु के चरणों की उपासना से ही मिलता है। आजकल की तरह महाराज नहीं कि मंत्र की पद्धति बदल गई और कई बार लोगों के मन में संदेह होता है, आए दिनों अनेक प्रकार की बातें आती हैं। ये तो विचित्र युग है। इस युग में कोई संत लिख ले, कोई और कुछ लिख ले अपने नाम के सामने, आश्चर्य नहीं है। लेकिन समाज की भी जिम्मेदारी है, समाज भी भगवान ने बुद्धि दी है, उससे विश्लेषण करके अनुभव करे। प्रायः हम अपने Pravachan में कहा करते हैं कि जिस संस्थान में भगवान की आराधना ना हो, भगवान श्री सीताराम जी की आराधना हो ना हो, भगवान लक्ष्मी नारायण की आराधना ना हो, श्री गोदा रंगनाथ की आराधना ना हो, भगवान वेंकटेश की आराधना, जो भी भगवान के स्वरूप जगत में हैं, जिस संस्थान में भगवान की आराधना ना हो, संतों की सेवा ना हो, गौ माँ की सेवा ना हो, वेद वेदांत की सेवा ना हो, ब्राह्मणों की सेवा ना हो, अतिथि अभ्यागत की सेवा ना हो, वहां पर ना तो धर्म रहता है और ना ही भगवान रहते हैं। और यदि वो विवाद में पड़ जाएं तो उनको लेकर के संतों के ऊपर लोग उंगली उठाते हैं, जबकि ये अन्याय है। अगर संतों का दर्शन करना है तो हमारे Ayodhya में पधारो और अपने संदेह को दूर करो कि संतों की सेवा में, भगवान की सेवा में हर निश जाप करने वाले ऐसे मनीषी संत महापुरुष देखिए विराजमान हैं। संतों की भूमि Ayodhya को कहा जाता है। चित्रकूट संतों की भूमि है। अभी चित्रकूट में श्री पंजाबी भगवान जी की स्मृति में वहां katha का आयोजन था। जानकी महल वाले महाराज जी, जानकी शरण जी बोले, महाराज जी बहुत संत तपस्वी संत मंदाकिनी के किनारे जंगल में तप कर रहे हैं, आपकी इच्छा हो तो चलिए। हम कहा इससे बड़ा सौभाग्य और क्या होगा। श्रीमद् भागवत में आता उत्तम श्लोक दर्शनम।
तत्रापि दुर्लभम मन्ये वैकुंठ प्रिय दर्शनम। भगवान का दर्शन तो फिर भी सुलभ है, लेकिन भगवान के प्रेमी संत भक्त का दर्शन तो और दुर्लभ है। हो हमने कहा वैकुंठ प्रिय दर्शन जरूर कराइए। तो फिर गए जंगल में, पैदल चलना पड़ा चार पांच किलोमीटर। महाराज जी टाटी टाटी धाम, टाटी घाट है, बहुत तपस्वी संत आज भी विराजमान हैं। एक ऐसे संत थे बिल्कुल सुतीक्ष्ण की तरह थे। उनकी कुटिया में पूरा सब खुला हुआ था। गए तो पता नहीं कहां से पेठा निकाल करके लाए, थोड़ा से कागज में लपेट के उसी कुटिया में रखे हुए थे। बोले हम तो पाते नहीं हैं, लेकिन कोई संत आ जाते हैं तो उनको पाने के लिए। और हमने कहा आप क्या पाते हैं महाराज जी? थोड़े बेल रखे थे। बोले इसी पेड़ में बेल फलते हैं, उसी को तोड़ करके पा लेते हैं। बेल का फल नहीं रहता तो बोले कुछ पत्ते खा लेते हैं। ऐसी उच्च कोटि की अवस्था में जब महापुरुष पहुंच जाते हैं तो प्रकृति उनकी स्वयं सेवा करने लगती है। प्रकृति माने शरीर में भूख नहीं लगती, बुभुक्षा नहीं लगती, ठंडी गर्मी उनको परेशान नहीं करती। कोई एक संत गए थे, उनको एक दे दिया था पल तखत दे दिया था सोने के लिए। तो बोले एक दिन कहीं से बंदर आया, ठंडी ज्यादा थी, थोड़ा आग जला के तप रहे थे, सो गए धीरे धीरे जमीन में, वहीं पर कुटिया के अंदर। और एक बंदर आया, आग को उधर खिसका दिया तो ये झोपड़ी भी जल गई और ये तखत भी जल गई। तो ऐसे अपने राम रहते थे, लेकिन कोई संत आए, झोपड़ी बना दिए और ये तखत भी दे दिए। इतने विलक्षण महाराज नजर नहीं मिला रहे थे, उसी से हम अनुभव किए कि बड़े उच्च कोटि के संत हैं, नेत्र बिल्कुल ऊर्ध्वगामी। भगवान शायद उनको भोजन भी पहुंचाते होंगे और लाड़ भी लड़ाते होंगे। ऐसे प्रेमी भक्त संत जनों के लिए ही भगवान इस धरती पर अवतार लेते हैं हो, क्योंकि ये कार्य भगवान वैकुंठ में रहकर नहीं कर सकते हैं। श्री ध्रुव जी को देवर्षि नारद ने मंत्रोपदेश दिया। संतों की परंपरा एक विलक्षण है, जहां पर भगवान के दिव्य नामों को मंत्र के रूप में दे करके समस्त जीवों का कल्याण संत जन करते हैं। वैदिक पद्धति से मंत्र को प्राप्त किया है ध्रुव जी महाराज ने। अंगन्यास कराया, करन्यास कराया, संकल्प कराया, आचमन कराया, फिर वैदिक विधि से मंत्र दिया। और ये नहीं कि मंत्र ऐसे माइक में दे दो सब लोगों को और पांच सात मंत्र दे दो, जो चाहो सो ले लो। ये कोई महाराज पकौड़ी कचौड़ी थोड़ी है।
पहले गुरुदेव के द्वारा मंत्र मिले, उस मंत्र को अनुष्ठान करके पुरस्चरण करें। पुरस्चरण करने के बाद उस मंत्र को किसी को जब देते हैं आचार्य गुरुजन, तो उस जप से हमें उपलब्धि होती है। मंत्र को सीधे जपना तो गलत है, लेकिन कीर्तन के रूप में हम आप भी जप सकते हैं, माने मंत्र के साथ कुछ शब्द और जोड़ लें। तो आइए प्रेम से दो बार स्मरण कर लें। हरि ओम भगवते वासुदेवाय नमः।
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 वासुदेवाय नमः। रामचंद्राय नमः।
वासुदेवाय नमः। रामचंद्राय नमः।
वासुदेवाय नमः। कृष्णचंद्राय नमः।
वासुदेवाय नमः। कृष्णचंद्राय नमः।
हरि ओम भगवते वासुदेवाय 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 नमः।
वासुदेवाय नमः। रंगनाथाय नमः।
वासुदेवाय नमः। रंगनाथाय नमः।
वासुदेवाय नमः। कृष्णचंद्राय नमः।
वासुदेवाय नमः। कृष्णचंद्राय नमः।
हरि ओम भगवते वासुदेवाय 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 नमः।
बोलिए सच्चिदानंद भगवान की, संत समाज की।
जय। जय।
सुंदर मंत्र प्राप्त करके श्री देवर्षि नारद जी ने कहा, इस मंत्र का जाप पंद्रह दिन तक करेंगे तो आपको आकाश में विचरण करते देवों का दर्शन होगा। अगर आप एक महीने तक मंत्र का जाप करते गए तो आपके सामने रिद्धि सिद्धि प्रकट हो जाएंगी। लुभावने में नहीं पड़ोगे तो देवता स्वर्ग का पद देने के लिए आएंगे, फिर भी लुभावने में नहीं पड़ोगे तो साक्षात देवाधिदेव भगवान श्री हरि तुम्हारे सामने प्रकट हो जाएंगे। देवर्षि नारद से भगवत मंत्र प्राप्त कर, उपासना की पद्धति जानकर, भगवत स्वरूप का ध्यान का मार्गदर्शन प्राप्त कर ध्रुव जी पहुंचे, यमुना में स्नान किया, मधुबन में पहुंचे और अपनी आराधना प्रारंभ की। एक महीने तक ध्रुव जी महाराज फल, पत्ते, बेर के फल, कैथा के फल, पत्ते खा करके पानी पीते और तीन दिन तक लगातार भगवान के मंत्र का जाप, ध्यान, स्मरण करते रहते। दूसरा महीना आया तो छह दिन के बाद एक बार केवल पत्ते खा करके पानी पी लेते। छह दिन तक लगातार प्रभु का ध्यान स्मरण करते रहते, नाम जाप करते रहते। तीसरा महीना आया तो नौ दिन के बाद एक बार केवल जल पान करते। नौ दिन तक मंत्र का जाप, प्रभु स्वरूप का ध्यान करते। चौथा महीना आया तो बारह दिन के बाद एक बार केवल श्वास ले लेते। बारह दिन तक भगवान के मंत्र का जाप करते। पांचवा महीना आया तो भगवान के दर्शन की आतुरता, व्याकुलता बढ़ गई। बोलिए संत समाज की।
जय।
और देखिए हमारे मध्य में अनंत श्री भूषित श्री राजगोपाल मंदिर के श्री महंत पूज्य श्री फलारी जी महाराज के द्वारा, जिनको हम सब जानते हैं, स्मरण करते हैं, दर्शन करते हैं, पधारे हुए हैं। आपका बहुत बहुत अभिनंदन है, वंदन है। आप सदा सर्वदा इसी रूप में विराजते हैं और आज आप कृपा करके यहाँ भी पधारे, हम सबको दर्शन प्राप्त हो रहा है। और आस्था के माध्यम से हमारी Ayodhya की इस पुण्य भूमि सप्तमोक्षपुरियों में जो प्रथम स्थान है, जहां से अनादिकाल से सदा भारतीय संस्कृति का, संस्कार का, हमारी भारतीय परंपरा का, सनातन धर्म का संदेश सारे विश्व को जाता रहा है, ऐसे Ayodhya की पावन भूमि के तपस्वी संतों का देखिए एक साथ दर्शन भी संपूर्ण धरती के लोग प्राप्त कर रहे हैं।
मनु जी महाराज ने यहीं पर मनुस्मृति का निर्माण किया है। आज सारे विश्व के बुद्धिजीवियों में बड़ी चर्चा है कि कौन ऐसा समान धर्म का निर्माण किया जाए, कौन ऐसा मार्ग अपनाया जाए कि लोगों में कलह ना हो, प्रेम भाव सद्भाव हो। हम कहते हैं आपको कोई अलग मार्ग खोजने की जरूरत नहीं है। आप राम जी के आदर्श को, रामायण के आदर्श को अपना लीजिए तो सारे संपूर्ण धरती में प्रेम सद्भाव हो जाएगा। कहीं कोई मार्ग को खोजने की जरूरत ही नहीं है। मनु जी महाराज ने यहीं पर लिखा मनुस्मृति को कि एतद्देश प्रसूतस्य सकासादग्रजन्मनः स्वं स्वं चरित्रं शिक्षेरन् पृथिव्यां सर्वमानवाः। जहां पांच वर्ष का बालक ध्रुव ही तप करने लगता है, ऐसा संदेश और किस संस्कृति में मिलेगा हो, किस भूमि में मिलेगा? जहां दुनिया में एक एक इंच के लिए झगड़ा होता है भूमि का, भाई भाई खून के प्यासे हो जाते हैं, पिता माता का संबंध नहीं, पिता पुत्र का संबंध नहीं। लेकिन इसी धरती से, Ayodhya की पावन भूमि से सारे विश्व के हमारे प्रभु राम ने संदेश दिया है कि जहां त्याग है वहीं प्रेम है। प्रभु राम जब संपूर्ण धरती पर अराजकता को, नास्तिकता को समाप्त करके, राक्षस प्रवृत्ति को दूर कर, विजय प्राप्त करके श्री Ayodhya को आते हैं, तो प्रभु राम के मन में एक भाव आया, मैं एकाएक पहुंच जाऊं, मेरे भाई भरत को कहीं कष्ट ना हो। बड़ा संकोची है भरत, मेरे को पहले भरत लाल को सूचना देनी चाहिए। मेरे आगमन से यदि भरत लाल को प्रसन्नता होगी तब मैं भरत जाऊं, तब मैं Ayodhya जाऊंगा, नहीं तो नहीं जाऊंगा, वापस सदा के लिए वन में लौट जाऊंगा। प्रभु राम अपने विमान से ऊपर ही ऊपर परिक्रमा Ayodhya की करके तीर्थराज प्रयाग में उतर जाते हैं। हनुमंत लाल जी से प्रभु कहते हैं, हनुमंत लाल आज तुम्हारे बुद्धि विवेक ज्ञान की परीक्षा है। ज्ञानी नाम अग्रगण्यम होना, बुद्धिमताम वरिष्ठम होना। जाओ, मेरा भरत बहुत संकोची है, उसके भाव को समझना बड़ा कठिन है, मेरे आगमन की सूचना दो। भरत के क्या सोचता है, क्या कहता है, क्या भरत लाल के मुख से बात निकलती है, क्या नेत्र कहते हैं, क्या उसके मुख की आकृति बताती है, सूक्ष्म से सूक्ष्म भाव समझ करके आना।
मेरे आगमन से यदि भाई भरत को प्रसन्नता होगी तो मैं अपने लिए नहीं, भाई भरत की प्रसन्नता के लिए मैं Ayodhya चलूंगा। और यदि मेरे आगमन से भरत को रंच मात्र कष्ट होगा तो मैं प्रयाग से सदा के लिए वन में लौट जाऊंगा, Ayodhya जाऊंगा ही नहीं। मेरा भाई भरत आनंद पूर्वक Ayodhya का राज्य करे। ये राम जी के भाव है। चित्रकूट में श्री राम भरत जी का जब मिलन हुआ तो दिशा करश्चैव निशा करश्च, बड़ी अभूतपूर्व उपमा दिया है श्री महर्षि वाल्मीकि ने कि जैसे पर्ण कुटीर में आकाश से सूर्य चंद्र दोनों आकर के विराजमान हो गए हों। सूर्य चंद्र दोनों एक साथ नहीं रहते, लेकिन सूर्य चंद्र आकाश से उतरकर जैसे चित्रकूट की पर्णकुटी में विराजमान हो गए हों, अपने त्याग रूपी तप के द्वारा ज्वलंत रूप में सूर्य की तरह राम जी हैं और अपने नम्रता विनम्रता शेष भाव भक्ति भाव शरणागति के भाव को लिए हुए श्री भरतलाल जी हैं।